लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट आइकन के सजुब आद लेटने एकिर अड考 पूदलों मुखफब ऐसे कैसे हो गया? आनन, क्या हुआ? होली को कौन टार सकता है नीला? समान पैक करो, हमें अभी निकलना होगा. सुभाज को तो खबर कर दो. क्या? सिर्फ चार? सिर्फ चारी टिकटे कन्फरम हुई है. कैंसल करो. हुना की किसी और फ्लाइट में कोशिश करकर देखो. जाना तो हम लोग को साथ ही है. तो फिर ये ट्रेन और प्लेन का जंजट छोड़ो, अपनी अपनी गारियां लेकर निकल पड़ते हैं. हमारे वहिया की तबियत कैसी डॉक्टर? हालत सीरियस है. कल रात वो अचानक भेहोश हो गए. जब सांस उखनने लगी और नफ्स जूगने लगी, तो मैंने राम सिंग से कहकर आप लोग को बंबई फोन करवा दिया. लेकिन बड़े बहिया को ये अचानक या हो गया? कुछ मैने पहले उन्हें एक पेरलेटिक अटेक हुआ था. क्या? पेरलेटिक अटेक? राम सिंग, तुमने किसी को बताया तक नहीं? साहब का हुकम था, क्या आप लोगों को तकलीफ नह दी जाए? दिनानाच जी को ये सद्मा बरदाश करने में हफ्ता दस दिन लग गया है, क्योंकि वो लकवे का शिकार हो चुके हैं. मतलग, वो अब कभी नहीं चल पाएंगे? नहीं. डॉक्टर साब, बड़ भाई साब, की सिंदगी आउट अव देंजर तो है ना? फिलाल कुछ कहानी जा सकता, मैंने दवाई दी हैं, उनका असर हुआ और रात बर में हालत सुधरी तो उमीद बांदी जा सकती है, वरना फिर मैं कल सबरे आही रहा हूँ, ओके, बाई. बड़े भाई, आपके साथ इतना कुछ हुआ, और आपने हमें बताया तक नहीं. यनि कि हम आपने बड़े भाई को कभी भी अपने पैरों पर खड़ा हुआने देख पाएंगे? तुम सब समानो अपने आपको. रमेश, सुभाष, ए अर्शद, ए अगर हम सब लोग इस तरह हिम्मत हार जाएंगे, तो भाई साब की हिम्मत कौन बढ़ाएगा? जो जाके आराम करो, सफर के बाद ठक गए होंगे, मैं बैटता हूँ या भाई साब के पास? आनन भाईया, आप चल कर आराम कीजिए, मैं बैटते हूँ, वैसे भी बड़ों की सेवा करना हम छोटों का धर्म है. मेरी बात मानिये, आप लोग सब चल कर आराम कीजिए, मैं हूँ न, सहब की देखभाल के लिए. राम सिंग, तुम तो कितने सालों से जर्ची की सेवा का सवभाग्य प्राप्त कर रहे हो, अब ये फर्स तो हम सब का बनता है. मैं आपकी भावनाओं को समझता हूँ, कम से कम चल कर कुछ खातो लीजी. कैसी बाते कर रहे हो, राम सिंग? भाविया यहां पर भूखे, प्यासे, भ्योश पड़े हैं, और हम वहां बैटके खाना खाले हमारी हलक के नीचे निवाला कैसे जाएगा? तुम इन बच्चों को ले जाकर खाना खिला दो. मैं और शैला यहां भाविया के पास बैठते हैं, और हाँ, आप सब लोग भी जाकर भगवान से दौा कीजिए, कि भाविया जल्दी ठीक हो जाएगाएं. रमेश बैया, रमेश बैया, रमेश बैया, रमेश बैया, रमेश बैया, रमेश बैया, ऊपर वाले ने हम सब की सुन ली, सहाब को होश आ गया है, सुभाज बैया, सुभाज बैया, सुभाज बैया, सुभाज बैया, सहाब को होश आ गया है, अच्छा बैया, अच्छा बैया अरे तुम सब यहां यह सपना है यह हकीकत यह हकीकत है हमाई दुनिया की बड़े भाई हम पाज भाई लेकिन यह अचानक तुम लोग कठे कैसे आ गए भाई सब हम लोग कल से अपनी सास रोके हुए थे जब से आपकी तबियत का पता चला था मेरी तबियत को क्या हुआ है भाईया आप देड़ दिन से ब्योश पड़े हुए थे अच्छा अरे इतनी लंबी उमर में एक देड़ दिन की फुजूल खर्ची चलती है भे होश में तो पूरी सारी उमर गुजार दी भाईया डॉक्टर साब बहुत परिशान थे उन्होंने हमें बुलवाया अरे तुम सब को एक साथ बुलाने का ये नुस्खा मुझे पता होता तो मैं पहले ही असमा लेता हर साल एक बार पहोश बड़ भाईया हम सब आप से बहुत नाराज है आपक करल चाट पढ़ा हारै अपने हमें खाबर तक नहीं की अरे वह अटैक तो एक नाच तक था है दुनिया भर की सारी कारें चला कर देख चुका था है कografशी चाहता था जो के घर में भी चल सके उल लेडाया वो देखो लेकिन भहिया, कम से कम हमें बताया तो होता अरे तुम लोग अपने अपने कारोबार में लगे हो ये सुनकर खामपा परिशान हो जाते बड़े भहिया, धिकार है से कारोबार पर जो हम आपके लिए थोड़ा सा वक भी दा निकाल पाए अरे बस ये, ये लड़की कौन है इसे पहले कभी नहीं देखा क्या अपने साथ नर्ष भी ले आए वो नहीं भहिया, ये नर्ष नहीं, ये हर्षत के दर्दे दिल की दवा है अच्छा, दर्दे दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को अरे, आप नजरें जुकाए क्यों खड़े हो लला भाईया को बता दो न, ये उनकी सबसे चोटी बहू है बहू? तो उन्हें शादी कर ली हर्षत इसे को पता तक नहीं चला बड़े भाईया भाग कर शादी की है बंबई में भाग कर शादी होती है अरे, अपने जमाने में तो साथ भेरे लेकर होती थी आनन्द, तेरा भाईस साल भी नहीं आया ना लगता है परभाकर मुझे इस जनम में माफ नहीं करेगा अरे, दिननाथ, कमाल है, तुझे होश आगया अरे, ये होश तेरी वज़े से नहीं आया है अब सुबज तुब अपनी ये दुकान मत खोल मैं अगर अपनी ये दुकान ना खोलता ना तो तुम सामान बान कर कप के निकल लेते अब जड़ा चेक-प कर लेना दो ये मेरा चेक-प नहीं कर रहा है अपना चेक कैश कर रहा है ये कमबक्त डॉक्टर पता नहीं मुझे कब तक जिन्दा रखना चाहता है लेकिन जब तक ये जिन्दा है ना अपना मरने का कोई चांस नहीं भया प्लीस ऐसी बाते मत कीजिए अरे होने को कौन चाल सकता है कमाल ये दिन्दानाथ क्या होश आया है ब्लड पिशर नॉर्मल हाटबीड नॉर्मल लगता है तेरे भाईयों और बहुं को यहां देखकर तेरी बीमारी भाग गई वैसे भी इतनी आवाद दुनिया में किसी बीमारी को एंट्री कैसे मिल सकती है नजर मत लगा तुम कहां जा रही हूँ मैं भगवान को हाथ चोड़ने जा रही हूँ अपने भाईया जो ठीक हो गए आहाहा तेरी तकदीर भी सिकंदर है दिनानाथ चारो भाईयों का प्यार तो मिला ही है चारो भाईयों भी कितना ख्याल रखती है तेरा तेरी इकलोती जिंदगी ऐसी देखिए मैंने जिसमें कोई कमी नहीं कमी है डॉक्तर पिछले पंदरा साल से कमी है तेरी मेरी जिंदगी वक्त का साज है एक पल खुश है तो एक पल नाराज है तेरी मेरी जिंदगी वक्त का साज है एक पल खुश है तो एक पल नाराज है एक हमे भी कौना कर पुश्चालाद है एक ही तो दुख है जो दिल में अटका हुआ है। पर्भाकर को जाने क्या सुख मिल गया मुझे ये दुख देकर। वो भी एक मामूली से जगड़े की वजह से। अरे उसे जा रहा था तो चला जाता, अगर साथ में अपने बेटे अमर को भी ले गया जिसमें मेरी जान बसी हुई है, ना लोट खराया, ना पता, ना ख़बर, अमर के बगार ये आली शान महल, एक वीरान, मकबर असा लगता है। इस उमर में और ये गम, कितने बेबस, कितने लाचार, कितने मजबूर लग रहे थे बड़ भाया, मेरा तिल तो अभी तक भाया के आसु देखर हो रहा है। लेकिन सुभाश, अब दूपते हुए सूरज को सुभा की जलक कहां से दिखाएं। दिल में जब ऐसी ख्वाश जिन्दा रह जाती है, तो चिता की आग में भी राख नहीं मिलती। आप लोग क्यों ऐसी बाते कर रहे हैं। भाया की ख्वाश पूरी करने का कोई तो जरिया होगा। परभाकर भाया की कमी आप लोग पूरी कर देंगे लेकिन उन्ही अमर की याद भी तो बहुत सब आती है। क्योंड हम अमर की ये कमी अपने बच्चों से पूरी कर दे बचे अगर भाया के आज पास रहेंगे तो शायद वह आमर को इतना याद न करें। हां बाभी जी बात सही है बहुत अच्छी बहुत अच्छी बात कही आपने यह यह मैं आपका खाना लेकर आउ यह लेकिन यहे वलोग कंखा रहे इंग मैं यह मेरें ले का अंका तो मुधित कुण। मैंने कह दिया न मैं वहीं खाओंगा संदर गु़ संद्छा आज क्या मंगलवार है तो फिर ये टेबल पर सबदाट़ यह हरी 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 साअब मेरी गलती नहीं है मैंने खाना नहीं बनाए यह सब आपके बुहों ने अपने हातों से बनाया भेया, वो क्या है? कि आज हमने आपके लिए सिर्फ हरी सबजिया ही बनाई है. भेया, डॉक्टर की खास इदायत थी ए. हाहा, अच्छा. वह, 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 वह! जरह वह पीली सबजी देना, अनन? जी. भाई, वही रसोई, वही बर्तन, वही मसाले, वही सबजी. फिर हमारे यहां यह रोज इतना जाएकेदार खाना क्यों नहीं बनता था साथ , तिकेट कठालू टिकेट ? कहां कहा ? गाउं जा निकी क्यों ? आपसे बोहों के हाथ का बना हुआ खाना आपकी जवान पर चाड़ जाएगा फिर मेरा यहां का कम? आरे नहीं नहीं, तेरी भी कभी कभी जुरूरत पड़ेगी, जब कभी बुरा खाने कुछी की है तो लो भई सब लोग लोग आना लोग आरे विनोद, आओ आओ नहीं नहीं, ठीक है सर मैं बाद में आजाते हूं आज आओ, आओ, आओ हाँ, बोलो, क्या काम है? सर, EDC के जो शेज हैं, उसकी कीमत आस्मान चुने वाली है और आज इसको खरीदनी के आखरी तारीक है हाँ, तो ठीक है, बीस लाग के खरीद लेते हैं लाम जिंग, विनोद को तिजोरी में से बीस लाग दे दो लेकिन दिवान साहब, तिजोरी में तो सिर्फ पांच लाग रुपए बचे हैं पांच लाग? जी, लेकिन उसमें तो प्रीस लाग दे है खेर, कैश का इंतिजाम तो करना ही पड़ेगा भया, मैं कुछ इंतिजाम करूँ, सोबे तक मों जाएगा हाँ भया, आरे तुम लोग आराम से खाना गाओ, पंद्रा लाख रुपया तो पंद्रा मिनिट की बात है विनोत, तुम बैंक के मिनेजर अपने दास गुपता है ना, उनसे जाकर कैश ले लो मैंने तुम्हें वह बलेंग चेक दिये थे न, साइन करके हाँ सर, हाँ और राम सिंग वह तुजोरी में से पांच लाख रुपया इने दे दो चाभी तो तुमारी पास है ना, जाओ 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 जल्दी करो यह राम सिंग भी मेरी तरह भुलकड है, रुपया रखता कहीं है, डूड़ता कहीं है कभी कारपट के नीचे, कभी कंदों के नीचे मैं सच कहता हूँ कि अगर इस घर की अच्छी तरह तलाशी लो, तो 20-25 लाख रुपया तो निकल ही आएगा पानी, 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 अच्छा यह बताओ, के तुम लोगों का बिजनस कैसा चल रहा है बड़ भाईया आपकी दुआ से मैंने एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बिजनस शुरू किया है एक्सपोर्ट इंपोर्ट, वेरी गुड़, लेकिन अगर अपनी और अपने देश की भलाई चाहते हो, तो एक्सपोर्ट जादा करना इंपोर्ट कम सुभाज भाया, आपके लिए बंबे से अर्जन फोन है हलो, हाँ मैं सुभाज बोल रहा हूँ हा अचनक मुझे पूना आना पड़ा, क्या यार तुम लोग उसे कों काम सन्बलता ही नहीं है, हाँ मैंने मैं नहीं आ सकता, बिल्कुल नहीं आ सकता, मेरे भाया की अचनक तबियात खidarभ होगी है मैं रोच छोड़कर बिल्कुल नहीं आ सकता, चाहे तो मैं कामी क्यों ना रोकना पड़े, हाँ, देखो, आगे से मुझे आने के लिए कभी मत कहना, समझें? अरे सुभाश, अगर कोई जरूरी काम है तो चले जाओ, कैसी बाते करते हैं आप, एक बात बताईए भाईया, कोई भी धंद आपने, देवता से तो बड़ानी नहीं हो सकता, देखे भाईया, जब तक मुझे आपकी सेथ की तसलीनी हो जाती, मैं आपको छोड़कर कहीं नही और इस बार हम दिवाली भाईया के साथ धूम धान से मनाएंगे आश्मान भावा, आश्मान भावा, आश्मान भावा भाई सहब, भले ही अमर की रगों में मेरा खुन दौरता है लेकिन इसके सीने में तो आपी का दिल धरगता है पर भागर, इस खानदान को तूने जो ये अमर नाम का तौफा दिया है वो दिवान दीनानाज की कमाई हुई सारी दौलत से कहीं ज़्यादा कीमती है अरे ये तो मेरी एक-एक सास में बस गया है अमर ये सब देख रहा है न, देख कितना बड़ा ओफिस है कितने लोग यहां काम करते हैं अरे जिस दिन तू इतना बड़ा हो गया न, ये सारे कारोबार का मालिक तू होगा अब जल्दी पे बड़ा हो जा, है अरे रुख जा, मेरी बात तू सुन, तुझे क्या हो गया परभाचर न, तेरी हर बात, हर दलील ये थाबत करती है कि आप तू मेरे साथ नहीं रहना जाएं मुझे अपनी जिन्दगी अपने तरीके से गुजारनी है आपके उसूल, आपके आदर्श और आपकी दौलत का भोच अगर मेरे सब पर रहना तो मैं जमीन में धसका रह जाओंगा मुझे यहांसे जाना ही है ठेक है, तुझे अगर जाना है तो जा लेकिन आपर मेरे पास ही रहेगा भाई साहब, आपके पास तो काफी दौलत है अपनी तरह जिन्दगी गुजारने के लिए मेरा साहरा तो सब यह आमार है परभाकर, परभाकर भाई साहब आज दिवाली के दिन आपकी आँखों में आसु इन आखों में सिर्फ आज के दिन ही आँशु आते हैं बहु पिछले पंदरा साल से हद दिवाली को यह रस्म निभा रहा हूं राम सिंग जी चलो पंदरा साल से दिवाली के दिन आँशु मतलब आज ही के दिन एक दिवाली पर प्रवाकर भाई आमर को लेके चले गए थे आमर को ये भूल नहीं पाते और हर दिवाली पर अपने आपको बहुत अकेला महसूस करते कि दें कि दोघय को बाते आपकर है कर दो, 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 क करो ना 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 गाऊजी कोई गाना गाना खुश्या मनाएंगे धूम मचाएंगे गाएंगे मिलके प्यार वाली सरगम Lalalalalalalalalalalalalalalalalalal, nalalalalalalalala हम नत मना भगवान तुच है दूचाँ चिकी-बं, चिकी-बं चिकी-बं-बं हमको तो घरी निही हुआ भसे तेरे भूजा चिकी-बं, चिकी-बं-बं अब.. हाओ.. मेरे भक्छो.. हमने तो माना भगवान तुझ्ञे दूजा हमको तो करनी है भस तेरी पूजा अभी हसी न जाए न जाए कोई भी घंब न आए साथ भी भाएंगे जान दोताएंगे माजे भी खाएंगे तिक दूजे पे हम चिकी बुकी बुकी बुका जाग। क्या? क्या बोला? पिकनिक? तू पिकनिक मल जाएगा? पिकनिक पर जाने को मेरा दिल कह रहा है, और जो मेरा दिल कहता है, मैं वो ही करता हूँ. तो फिर अपने दिल से कह दे, वो वही किया करे, जिसकी इजादत तेरी सहत दे. बड़े बाई, आपको ये रिस्क नहीं लेना चाहिए. बड़े बाईया, हम जानते हैं कि आप हमारे लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं, लेकिन आप हमारी नहीं, अपनी सेथ की फिक्र कीजिए. मुझे तुम लोगों की भी कोई पर्वान नहीं, आरे मैं तो बच्चों को पिक्निक पिले जाना चाहता हूँ. पर भाईया, बच्चे थोड़े दिन इंतजार कर सकते हैं, एक बार उनके ताउजी की तब ये ठीक हो जाए, फिर सारी जिंदगी पड़ी खुमने के लिए. आरे मेरे पास जादा जिंदगी नहीं पड़ी है, जितनी है कप खत्म हो जाए कुछ पता नहीं. भाईया, भगवान के लिए ऐसी बाते मत किया कीजिए, अगर ऐसी बाते नहीं सुनना चाहते हो, तो मुझे इस कैथाने से एक दिन की छुट्टी दे दो, ताके मैं बच्चों को पिकनिक पर ले जाओं, और तुम लोग भी, अगर पिकनिक पर जाना है, तो सारे नौ बज तुने जाएगा, कल पिकनिक पर जाने दे रोग रहाता, जलो जलो जल्दी बच जाओ अगर बेनो, मिने मिनी, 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 माय डारीग, माय अपने बताया नहीं, कि आप लोगों के कोई लाटली बेहन भी थी? हमारे बाप ने हमें ऐसी किसी बहन के बारे में नहीं बताया इसे मूबाए क्या देख रहे हो वो नहीं देख रहा हूं जो तुम सोच रही हो बड़े भाई साब को देख रहा हूं किया हो, मैं तुम्से बात नहीं करता। सॉरी दिनू। जानती हो मैं तुम्हारे बिना कितना अकेला था। इससे ये पूरा महला नजर नहीं आ रहा है क्या। तू कहाँ चली गई थी मुझे छोड़कर। दिनू। मेरे मरीज भी तो काम नहीं है। आरे तेरे सबसे बड़े मरीज तो हम है। किसी का दर्द, किसी की दवा। मुझे तुम्हारी बहुत फिकर थी। मेरा क्याल भी तुम्हारे सिवा और कौन रख सकता है। वह। क्या सीन है। भाया, भाया वो देर हो रही है। पिकनिक पर चले। हाँ, हाँ, चलो, चलो. दिनु, मुझे छोड़के तुम पिकनिक चाओगे। आरे तो हम पिकनिक यहीं बना देंगे। भाय दखो, तुम लोग पिकनिक पर जाओ, enjoy करो। मेरा अब निकलना कुछ मुश्किल है। तुम कौन थी। थी नहीं, है। और शायद रहेगी भी। कब तक? जब तक उस बेशर्म लड़की को शर्म नहीं आती। दिनु, मिनी, छे। यह सब सुन्दे से पहले में मर क्यों नहीं गई। प्लीज, लीना, बड़े भाईया के खिलाब को एक शब भी नहीं कहेगा। घलती उस लड़की की थी। लड़की नहीं औरत, कपड़े कम पहलेने से उम्र कम नहीं हो जाती। यानि के बच्पन से ही बच्चलन है। क्या था उसका बच्पन और कौन थे उसके लाप्रवा माबब। और कौन है ये औरत और क्या रिष्टा है उसका भाईया से। मेरी तो समझ में कुछ नहीं आता। मेरा दिल कहता है, वो महमान थी, आई थी, हमारी लोटने तक चली गई होगी। आगया आप लोग। कई। क्या गई। अरे मिनी। कई। माफ कीजेगा आनन साहब, गई नहीं, गई। जब भी आप उनके बारे में बात करें, तो ऊपर और नीचे के सारे नुकते चेक कर लिया कीजे। अगर बडे साहब को ये बात पता चली, कि आप मिनी मेम साहब के बारे में इस तरह की बाते करते हैं, तो उन्हें बुरा लगेगा। अरे खोज आता है राम सिंग, जबान पिकनिक मनाने के बास जरा सी फिचले लग जाती है। वैसे वो तुम्हारी मिनी मेम साहब जी है कहुत से कमरे में। क्यों, बडे साहब का कमरा आपको नहीं मालूम। हाँ हाँ, वही है। तो तुम्हारा कहने का मतलब है कि तुम्हारी वो मिनी मेम साहब जी साहब के कमरे में है। तो इसमें हर्जी क्या है। इतना बड़ा कम रहा है, अगर उसमें छोटा सा पलंग रख दिया, तो भी बड़ा ही लगता है, दुख बड़े दिन भी तेरे भाईया, अब सुख आयो रहा है, अरे, इसमें हसने की क्या बात है, आज यह कौन हसकता है, आवाज वहाँ से आ रही है, लेकिन बिमारी की हालत में भाईय सब इतनी जोर से कैसे आज सकते हैं, यह जो नए किसम का बुखार चड़ा है न, इसमें ऐसी ही हंसी आती है, प्यारे, अरे, लीना, कितना मज़ा आया न, पिकनिक पर, सची, बहुत मज़ा आया, मौज मस्ती करके सब ठक गए है, हाँ, हाँ, मैं तो कहती हूँ, पूरे चौधरी खांदान को, महने में एकाद बार तो पिकनिक पर जाना ही चाहिए, है न, हाँ, पिचारे भाई साब, कितना मन पिकनिक पर जाने का, लेकिन आप अगर कोई बेवक्त अचानक आ जाए, तो वो भी बिचारे क्या करें नहीं, कितना अच्छा मौसम था, पूना आ, और कमरे में बन रहो, पाप है, अरे, जाहिए न, जाके भाया को पिकनिक की बाते सुनाइए, वो राह देख रहे होंगे हााा, हााा, ज chili हाा, फरमाईए, जारा रास्ता दीजीना, हम लोग भाई साब से मिलने जारह है, हाँ, उन्हें पिकनिक की बाते बता दें, उन्हें सुनना होगा तो, आप लोगं को बुलवा लिया जाएगा, क्या बुलवा लिया जाएगा, हम उनकी तब भी तो पता कर र ऐसे भी पूरा दिन काफी खेलते कूटते रहे हैं, ठक गए हैं, अब आराम कर रहे हैं लेकिन भाई सब खुद हमसे मिलना चाहते होंगे, आप ज़रा जाकर उनको बताईए हैं तो सही कि हम चारों आए हैं बता दिया जाएगा, वैसे आप लोग अगर इंतिजार करना चाहते हैं तो कीजे, बाई इसकी ये मजाल, ये शायद जानती ने कि आप चारों दिनानाथ के भाई हैं, इसे सब आता पता होगा, बलकि पता तो हमें नहीं चल रहा कि ये भाई साब की है कौन आरे लेकिन अपना तो कच्रा हो गया ना, कच्रा होने दे, एक बार इसका भाई ये के साथ रिष्टा पता जल जाएं फिर सारा कच्रा साफ और अरे, अरे तुम लोगों ने अभी तक ब्रेक्वस्स नहीं किया क्या राम सिंग, इन लोगों को ब्रेकफस्ट नहीं करवाया? अरे मेरा तो वक्त पर काबू नहीं है, तू जानता है मैं बिमार हूं और वैसे भी राम सिंग, हम लोग ब्रेकफस्ट बाहर करेंगे दिन मुझे शॉपिंग करवाने ले जा रहा है साहब, आपके साथ बाहर जा रहे है राम सिंग, तुम तो जानते हो, मैं सिर्फ दिनों के चॉइस के कपड़े पहनती हूं आप लोग ब्रेकफस्ट कर लो, हम लोग चलते हैं, बाई बाई, भाई भाईया को नाष्टा तो कर ले नो बहन बहन? कौन सी बहन? काइसी बहन? यह इनकी बीवियाँ है चानती हूं कहने मैं मिन्य लेकिन, मेरी जिंदगी में इसकी बहुत बड़ी اहमियत है पेशे से नर्स है, दिनो, नर्स थी दिनो, हो नहीं, I am sorry, जब मुझे अटैक हुआ था ना, तो नर्सिंग हो वालों ने इसे मेरी देखभाल के लिए बेच दिया था, इसने मेरी सहत का ऐसा ख्याल रखा, के मैंने इसके सामने परपोजल रख दिया, परपोजल, कैसा परपो पर तब ये आ नहीं पाई, अब मेरी दुनिया में हमेशा के लिए आ गई है, ये बड़ी अच्छी नर्सिंग करती है, हाँ, बेशक, हम सब ने देखा, आपका बहुत ख्याल रखती है, ये, सुनने में शाहिद हजीब लगे, लेकिन जब से ये मिन्नी आई है, मुझे ऐस जयता है कि जैसे तुम लोग मेरे बड़े भाई हो, और मैं चोटा, चोटा, अपका शॉपिंग को चले, हाँ, चलो, बाई, बड़े भाई, बाार कड़कती धूप है, गाली में ऐसी है, ओले, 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 झाल झाल कि अध्यासी हजार नौसो निन्यानवे का टोटल बिल हाँ इतना बड़ा भी नहीं होना चाहिए दिल अगर इसी रफतार से कपड़े खरीदे गए तो भी का बिल कितना आएगा मगर यार मुझे कोई ये तो समझाओ इतने सारे कपड़े वो खरीदती है और जब पैंती है मुझे दिखाई क्यों नहीं देते है कपड़े मुझे तो थोड़े बहुत दिखाई देते है क्या आप लोग को वो भी दिखाई नहीं देते है अरे यहां चौधरी खांदान के नाम का कफन लिया जा रहा है और तुम सब लोग मिनी विनी में उल्चे हुए हो कम वैसे लीना हमें जब तक भाईया और उसके रिष्टे के बारे में पता नहीं चल जाता उसके बारे में ऐसी वैसी बात करना ठीक नहीं कहीं पता चला कि वो हम सब की मैं नहीं कहता था बड़े भाईया उसे लिए जैसे हम उनी समझने लगे है तो बड़े भाईया शॉपिंग पर हमारे लिये इसी का अंतिसाम करने गया होंग क हम लोग भी एकड़ मासुम बन जाते हैं लेकिन बड़े भाईया को कैसे पता कि हम लोग ड्रिंग करते हैं? आरे यार तुजर्वे का रादमिया समझ गए होगे. यह राम सिंग, इसे यहां लगा दे, आरे भाई बाहर इस वक्त मच्छा रोंगे. आरे, आप वहीं खड़े रही है, बाहर आने के लिए कौन कह रहा है? आरे, वो तो भाईया की कमरे की तरफ जा रहा है. अबे! अरे, रोग, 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 यह तो इसे वहाद को लेके जा रहा है? आप लोग इतने दिन से यहां हैं, अभी तक घर का जोगराफिया समझ में नहीं आया. सामने साहब का कमरा है, और यह सारा सामान मिनी मेम साहब ने मंगवाया है. यानि के तुम्हारी मेम साहब शराब भी पीती है? कैसी बाते कर रहे हैं आप, पीती नहीं, पिलाती है. किसको? साहब को. यह इस घर में हो क्या रहा है? सब अपनी मन मर्जी कर रहे हैं? अरे उन्हें जान से मारोगे क्या? भाईया बिमार है, और उन्हें शराब पिलाने का प्रोग्रम बना जा रहा है. अरे तुम सब दुश्मनों दुश्मन उनकी जानते. राम सेंग, कहां अटक गये तुम? मेम साहब, यहां रास्ता रोको आंदोलन शुरू हो गया है. एक मिनिट. यह तुम क्या खिला पिला रही हैं उन्हें? खाने पीने के बारे में तुम मुझे पूछने वाले होते कौन हो? मैं उनकी पर्सनल नर्स हूँ या तुम? और एक भरोसी मन नर्स होने के नाते, मैं अच्छी तरह से जानती हूँ. उन्हें क्या खिलाना चाहिए? क्या पिलाना चाहिए? राम सेंग? यह जानती ही नहीं मुझे, मैं चीज क्या हूँ. इससे जाकर के दो के मेरे से बंगला ले? किससे जाकर के दो भहिया? यह समझो, बड़े भहिया बंगला समेथ आज इसकी बोतल में पूरी तरह उतर गए. किर सकिते पूरी नहीं करते ही रचाँ में उतर उतरे जांत। आप हूँ है मैं आकर कैक नएります सोई है रात सोई जागा नहीं है कोई सोई है रात सोई जागा नहीं है कोई खुल के सदा दीदार का मा का यही है प्यार का आजा मेरी आहोश मेरे सोई है रात सोई, जागा नहीं है कोई गोरा बदर खिलने लगा तेरी जवा चांद निंका मौसम गुलाबी है थोड़ा शराबी है आलम भी है बेखुदी का गोरा बदर खिलने लगा तेरी जवा चांद निंका मौसम गुलाबी है थोड़ा शराबी है आलम भी है बेखुदी का पर है यही एक हार का, मौका यही है प्यार का आजा मेरी आखोश में, रहना नहीं अब होश में सोई है रात सोई, जागा नहीं है कोई तनहाया अगडाया अलहा शमत के जवानी मन के समदर में दुपाल आया है कोई मनिं के कहाई अर्मा है क्या दिलदार का मौका यही है प्यार का आजा मेरी आखोश में रहना नहीं अगोश में सुई है रात सुई जागा नहीं है कोई यह भाईया तो अकेले दिख रहे हैं मेरा दिल कहता है कि हमारे बड़े भाई साब का जब सुवे नशा उतरा होगा तो ने अपने भाईयों का ख्याल और इस कामनी का कमीना पर याद आया होगा इससे पहले के हम लोग उठते उनने उसे दोटो क्यारा कर दिया ओए हमारी बदनसीबी यह तॉंड़ वटो से भार निकला ही है तरी गुड़ वन मिनेट टॉंटी सेटेंड नौटी गर्ल थंडे पानी से मत केलो भया वो खार चड़ जाएगा प्लीज प्लीज क्या हुआ बुझी ऐसा लगा पानी मेरे उपर आ गया वो हम तक एक बूंद भी नहीं आने देगी सुखे आयते सुखे जाएंगे यह तुम आखे गाड़ कर क्या देख रहे हो? मैंने बड़े भाई पर नजर रखी हुई है मैं खूब जानती हूँ तुमने किस पर नजर रखी हुई है बंबई में उस नेपालन पर नजर रखी थी तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का धंदा नेपाल से आगे नहीं बड़ा तु कहे तो तुझे अपनी जिन्दगी से बाहर एक्सपोर्ट कर दो दीदी दीदी देखो न, देखो न, यह क्या कह रहे जो मैं सुनकर आ रही हूँ उससे बुरा कोई क्या कहेगा सुनो, वंबई से फोन आया है, तुम्हारी बिल्डिंग का काम रुक चुका है वहाँ मेरी बिल्डिंग का काम रुक गया, यहां बैल बलबा हो गया यह बिल्डिंग ना बनी तो मेरे मैके वालों में तुम्हारी नाग कट जाएगी कितने लोगों ने वहाँ से तुम्हारी बिल्डिंग में अपना फ्लाट बुक कराया है। एक कभी पैसा नहीं आया है। तुम दहेज में क्या चूना गार और सीमेट लेका आया थी जो खेरात में फ्लाट बना बना के बेचो। तुम तो अपने गले में सीमेंट की बोरियां लटका कर रिष्टा लेनी आये थे। कहते थे बहुत बड़ा बिल्डर हूँ। अरे पिछले दस सालों से एक भी बिल्डिंग सीधी खड़ी कर पाय क्या। चलाओ मत मिस्टर अनन चौजवी। चौजवी तो तुम्हारा गया, स्विमिंग पूल में। अब अपने नाम की आउकाद बचाओ। नहीं तो… नहीं तो क्या, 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 क्या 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 लोगत तुम्पूर। बड़ो भही, यह क्या हो रहा है। आप, मिस्टर शांती दूद, जरा इदर आईए। नहीं भही, आप नहीं, आप जरा इदर आईए। इदर आईए। यह पढ़िये। यह क्या है छोटे। मेरा पेंडिंग बिल, इसे अभी क्लियर करो। पिछले दो साल से, मेरी वाइन शॉप से, अपने होटल के लिए फोकट की दालू ले जाते हो, और हमेशा भाई-भाई कहकर इमोशनल कर देते हो। पैसे बैसे की बात बात में कर। पहले अपने बड़े भाई से बात कर रहें कि तुम इससे। बड़ा भाई अगर छोटी हरकतों पर उतर आये, तो ये मत समझना, मैं तुम्हारी बॉडी देखके डर जाओंगा। अनन्द भाईया, समझाएगा इसे। बाद में बत कहिएगा कि बंबई से चार आये थे, पूरा से तीन वापिस को जा रहे है। अनन्द ये तुम्हारे हाथ में क्या है। बड़े दोर शोर से प्यार की बाते हो रही है, बड़े खुछ नजर आ रहे हो, कि भी दभ, कि भी दभ अनन्द ये तुम्हारे हाथ में क्या है। ये भाईया दूरवीन है। दूरवीन, अच्छा अच्छा वो दूर की देख रहे हो, जलो विन्नी। मैं तो शुरू से कह रही थी कि गड़बड तुम्हारे बड़े भाईया में भी है। कल तक वो तुम्हारे भी बड़े भाई थे, और आज हमारी रह गए। हाफ्ते हुए आये थे, अपने बड़े भाईया की तबियत पूछने, और अब यहां आखे भाड कर उस बेशर मेनी का कैबरी डांस देख रहे हो। टिकेट निकाल कर गया था क्या, सामने हो रहा था, मैं क्या करता। बड़े भाईया के बारे में क्या सूचा था। और यह क्या निकले। बहुत दूर निकल गए, तुम्हारी होने वाली भाभी के साथ। मेरी दुखती रख पर हाथ मत रखो रेका। वो मेरा हाथ नहीं, तुम्हारी होने वाली भाभी का पाउ है। हिम्मत है तो उससे जाकर कहो ना। तुम तो अपना घर भी जलता हुआ देखोगी ना। तो बाल्ठी लेकर खासले ढ़ने के लिए निकल जाओगी। तुम्हारे घर में धरा ही क्या है, जिसका राख होने का डर हो। जो जलने लायक था, वो तो पहले ही जल चुका। मेरी तो अभी तक समझ में नहीं आया के ऐसी नर्स कौन से हस्पताल में मिलती है। हस्पताल में नहीं। दौलत मंदों के हरम में होती है। मैं क्यो जूट बोलू, मैंने तो इन से शादी चौधरी खांदान के नाम की वजए से की थी। वरना बड़े बड़े राजकुमार मुझे डोली में ले जाने के लिए बेता आप थे। आपका माईका राजिस्तान में है क्या। नहीं तो तो फिर क्यो डोली घोडी और राजकुमार की बाती फेकर हम सब पर रॉप जार रही हो। यह अर्शाद क्या हुआ। अरे ऐसे हालात में तुम हस कैसे सकते हो। शोटे को खुशकबरी है क्या। जल्दी बताओ ना। बताओ ना। मैं बाहर विनोत को फोन करने गया था। बातों बातों मैं पता चला। जिस प्रॉपर्टी के हम सब वारिस थे। यानि के भाई साब की टोटल प्रॉपर्टी कितने की है। कितने की। आज हम सब को अच्थी करोड का नुकसान हो गया। हुआ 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 सुर्डी कर नुकए हुआ है। ये क्या कर रहा यह हुआ? क्या? तुम्हें याद है कि भाईया ने उसन क्या कहा था? क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि राम सिंह पहसे रखे कहीँ भूल चाता है और अगर इस करकी सफ़ाई की जाए तो बीस पच्छीस लाग तो यो ही निकलाएगे, जाद आया पाई लागो भाई साब, जेती रहो राम सिंग ने बताया आपने याद किया हाँ, वो चौधरी खानदान में अभी आई हो ना इतलिए अभी याद करना शुरू किया है, वैसे हर्षद तो मेरी यादों की हकोमत में है सच भाई साब हर्षद से पूछ ले, सबसे चोटा थाना गोदी में ही खेला है, कही बाहर तो सूचू भी कर दिया जाजदा थाना मेरा सबसे ज़्यादा प्यार हर्षद को ही मिला है सबसे ज़्यादा? मेरा मतलब है आप भी मिलेगा न? क्या बोले? क्या मिलेगा? अरे वही जो बुड़े के पास सबसे ज़्यादा है क्या भाई तो तारीफ करूंगा हर्षद की जो तेरे जैसी बीवी लाया मेरी बहुत बड़ी परिशानी हल हो गई कैसी परिशानी? वह चौदरी खानदान का पुष्टनी हीरों का हार किसी एक बहु के हवाले करना है सोच रहा था कि किसके हवाले करूँ पर मैं रिवादों की परवाह नहीं करता ले तू रख ले हमें बस अपनी शरन में रखेगा भाई साब एक आप ही उनके भाई हैं, औरों के बारे में मैं क्या कहूँ? आरे औरों को मारो गोली, मैं तो हूँ ना? मैंने हर्शत से कहा भी था, कि भाई सब तुम्हें कुछ अलग नजरों से देखते हैं, बहुत उमीदे हैं उने तुमसे, आपको उमारा शच्छत प्रनाम जीती रहो आप लोगों ने मुझे या क्यों बुला है? अर्शत, देटा, भई कल जो कुछ भी हुआ, उसके लिए हम सब बहुत शर्मिंदा हैं एक बात तो समझ में आ गई, कि हम लोग अपना त्रियाचरितर दिखाकर अपना ही नुकसान कर रहे हैं और नुकसान भी कोई छोटा मोटा नहीं, 20 करोड पर भाई का अगर नुकसान किसी का होगा, तो वो आप लोगों का होगा क्योंकि भाया ने तो हर्षद की बारे में कुछ और ही सोच रखाई हो नौ यह जो बात तुम सोच रही हो नौ यह बात भाया ने नहीं, उस नर्स ने सोची है की जायदाद की कीमत है 80 करोड तो उसके कानूनी वारिष तो हम सभी हुए न और देखा जाए तो बड़े भाई ने ऐसा तो कुछ है किया जो यह बात थाबित कर दे कि वो जायदाद हमें नहीं देंगे, लेकिन वो नर्सी 80 करोड हलप कर गई तो हाँ, अब आए न हम असली मुद्दे पर, भई हम चार भाई तो आपस में मिलबाट के खा लेंगे, लेकिन उस नर्स की नियत तो 80 करोड पे है 80 करोड पे हर्शत, हमें कुछ भी करके अपने 20 करोड रुपे बचा लेने चाहिए, आनन भईया ठीक कह रहे हैं, वो नर्सी हम लोगों पर एकलौता खत्रा है, और हम आपस में लड़ रहे हैं यानि के जैसे बाहरी ताकत तेश में तंगा फसाद करवाती है, यह नर्स भी हम लोगों के बीच में वैसे ही करवा रही है इसलिए हमें देश प्रेमी की तरह मिलकर इस ताकत का सामना करना पड़ेगा और इन बाहरी ताकतों का सफाया करेगा मेरा न्यूक्लियर बॉम अमर अमर यानि प्रभाकर भाहिया का बेटा और भाई साब का लाटला भतीचा लेकिन हम उसे ढूड़ेगे कहां अरे ढूड़ना उसे नहीं है ढूड़ना है बीज बाई साल के नौजवान को जो अमर नाम का लेवल मुपे चिपका के अमर बनके इस घर में आ जा बात तो आपने बहुत पदे की कही है अनंत भाहिया वैसे भी हम लोगों मैसे कौन जानता है के पंदरा साल के बाद अमर कैसा दिखता होगा बड़े भाहिया तक नहीं बता सकते एक बार अमर आ गया तो दीनानाथ उस नर्स को पूछेंगे भी नहीं हाँ और अगर हम थोड़े से पैसे दे कर किसी से ये रोल करवाएं तो वो वैसे वैसे करेगा जैसे जैसे हम उसे कहेंगे और एक बार भाहिया ने उसे बतीजा कहके गले लगाया तो उस नर्स को अस्पताल समयत उठाके बार पहंगे लेकिन वो नौजवान होगा कॉन ये रोल निभानी के लिए एक कमाल का एक्टर मैं बता सकती हूं कौन वो मेंसर थीटर ग्रूप में काम किया करता था ट्राजडी किंग उसका शो देखने के लिए लोग छे-छे रुमाल लेकर आया करते थे कमाल का एक्टर है मगर बिचारा जरुवतमन अब मजबूर है क्वारिफिकेशन तो कंप्लीट है आजकल है काम बंबई में क्या हुआ? हो ना क्या है पेट्रोल खतम हो गया है जोड लगांके जोड लगांके जोर लगा के जोर लगा के है या जोर लगा के है या जोर लगा के है या जोर लगा के जोर लगा के खीचो दिल की कार यारा जोर लगा के है या पैठा पिस में प्यार यारा जोर लगा के है या नाजुक नाजुक किसकी दोर होती है यारा कमजोर देखो तूटेना दिलदार यारा जोर लगा के हाई या पैठा इसमें प्यार यारा जोर लगा के हाई या नाजब नाजब इसकी दोड़ होती है यारा कंचोर देखो तूटेना दिलदार यारा जोर लगा के हाई या खिचो दिल की कार यारा जोर लगा के हाई या अरे बंबाई दिली कलकता मदरास भड़ो दापोना यार विना सारा संसार लगे है हमको सुना हाँ दिल पर की आखों से एक पैदोर कभी रहूना तनहा जीना है पेकार याया सोर लगा के है खीचो दिल की कार यारा सोर लगा के है या पैठा किसमें प्यार यारा सोर लगा के है धासुक धासुक इसकी दोड़ होती है यारा कमजोड देखो टूटे में दिलदार यारा सोर लगा के है कि छोद्र की कारी अदा सोर लगाते है या पेखा इसमें प्यारी अदा सोर लगाते है या चाहत की दिनिया की सोर करेगी अपनी बारी अपने रस्ते में ना आईगी नफ्रत की खारी जोना मुहबबत करे जहां में वो है बड़ा अनाली आजा कर ले हम फिकरार यारा do लगाके है या दिल दशार लगाके है या बैठा इसमें प्यार यारा जोर लगा के है या था सुक था जुक इसकी दोर होती है यारा कमजोर देखो तूटे ना दिलदार यारा जोर लगा के है या खिचो देखी कार यारा जोर लगा के है या बैठा इसमें प्यार यारा जोर लगा के है या हाँ जोर लगागे है या जोर लगागे है या जोर लगागे है या जोर लगागे है या जोर लगागे अब दूलिर गारी का एंजिन डाउन करने का इसका सब पिस्टन बिस्टन चेंज कराओ और सस्पेंशन का काम करने का है समझागे नहीं और उसके बाद गारी को साफ करके वो कलर वाले को डेरे ओऊ इसी कलर का डुआर्ट मारने का है जी अच्छा तेरा चक्कर भी मेरी समझ में नहीं आटाया जाए सबहरे से गारी को ट्रायल के लिए लेकर गया था पूरा छे घंटे के बड़ वापस आया है अरे गारी का मालिक दस बार फोन करके पूछ चुका है कि क्या हुआ मेरी गारी का अरे उस्तार जी खम से कम एक गलास पानी के लिए तो पूछ लेते हैं पूरा दिन भूग आप यासा भटक रहा हूँ अकेला मालो में कितने अलग अलग सड़कों पर इस इस खटारे के नीचे लेट कर कितने अलग अलग प्रॉब्लम ठीक किया मैंने फेरी तो मेरी तो पी लेकिन उस्तार जी गलती आपका नहीं है गलती आपका है इच नहीं तो तुम मेरे को नहीं समझता है और मैसल अपने नसीब को नहीं समझता है एक दब फूटेला नसीब है अपना भी इतना मेहनत करके पूरा इमानदारी के साथ इतना अच्छा काम करता है फिर भी लोग अपना इमान पर शक करता है मैं देख दिखरा, मेरी बात सुन तूने गारी को ठीक किया न मैं मालिक को फोन करके समझा देगा बाई और मेरी बात का डिक्रह इतना बुरा नहीं मानने का, मैं तो भरकता रहता हूँ, ये ले, ये ले, जा, कुछ खापी के आरम का डिक्रह हुस्तार जी, पस आपके इस दिल की वज़े से, हाँच तक यहाँ टिकाओ हूँ, परना कपका चला गया होता थांक्यू, मैं ये काड़ी हटा के रख दूँ, ये मैं किसी को बोले का वो रख देगा, जा तू बोटी अच्छा शूक्रा है अजय, क्या देख रहे हो वैच, अपने घर के सपने को देख रहा हूँ, पता नहीं कब पूरा होगा मेरा ही सपना एक सपने के इंतजार में बाकी सपने कब तक बैठे रहेंगे, घर जब होना होगा हो जाएगा हमें अब शादी को और नहीं टालना चाहिए, मामा जी शादी के लिए बड़ा जोर डाल रहे है सुमन, जब शादी के बाद हर ग्यारा महिने तुम्हे अपना ससुराल बदलना पड़ेगा, कभी ये खोली तो कभी वो खोली, तुम्हारी सारी महबद धरी की धरी रह जाएगी अच्छा बताओ, तुम्हे ही जाती हो ना, के शादी के बाद भी हम एक दूसरे से उतनी ही महबद करें जितना के आज करते हैं तो यकीन जानो, उसके लिए एक दिल से जादा हमें एक घर की जरूत पड़ेगी देखो अजय, तुम एक ही लोकालिटी में पिछले तीन साल से पेंग गेस्ट हो, तुम्हें कहां जगा बदलनी पड़ी? अरे डफर! क्या? अरे बाबा, उस घिसली-पिटीली लोकालिटी में आज तक सिर्फ इसलिए जमा हुआ हूँ क्योंकि वहां आपके पुझ्य मामा जी रहते हैं, अगर पुना से बंबई तु अपने उस मामा से मिलने नहीं आती, तो हमारी मुलाकात कैसे होती? अरे मामा से ही यादा है, जब से मैंने अपने चेरे से वह चूना पोच कर अपने हाथों में ग्रीज लगा लिया ना तेरा मामा कुछ इज़त से देखने लगा अपन को? तुम्हे ठेटर छोड़कर क्यारज में काम करना पड़ा, बहुत बुरा लगा ना? हाँ, बहुत बुरा, लेकिन उतना बुरा नहीं, जितना अच्छा तुमसे शादी करने के बाद लगने वाल है अरे वैसे भी कलाकर बनके क्या कमा लिया मैंने, यहां गराज में मेहनत करके कम से कम कुछ आमदानी तो हो जाती है देख ले लेना, अगर मेरी शादी कहीं जबर्दश्थी तै हो गईना, तो मैं तुम्हारे सामने समंदर में कुद कर, जान दे दूँगी है, तुम जान दे भी दोगी और जान ले भी लोगी पुछो क्यूं है क्योंकि जब तुम समंदर में कुदोगी तो तुम्हें बचाने के लिए तुम्हारे पीछे पीछे अपन को भी गुदना पड़ेगा और वो क्या है ना कि अपन को तैरना नहीं आता हां कसम से इसलिए डूबेंगे तो अपन दोनों इच्छ क्या साला छे महीने से अपनी सारी खौईशों को मार कर इतना माल भी नहीं जमा कर पाया कि घर तो दूर घर की एक टाइल भी खरी सकूँ ए उपरवाले कुछ करना यार अभी देख इस कलाकार की कला तो तुने चीन लेकिन प्लीज सुमन को मेरे से मत चीनना वैसे साला शकल से तो इतना बदनसीब नहीं लगता अपन उधारी खाता लेकर नहीं आए तो अंदर आजा आरे एक मिट एक मिट क्या केदर कुसरेल है मालूम नहीं क्या पेंगेस के खोली में इतना सारा लोग एक टाइम पर अलोट नहीं है हलो अजे या लेकिन अरे रीटा तू अच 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 तो ये लोग तेरे साथ में आहले हैं तभी मैं बोलू सला इतने शरीफ लोग को तुम्हें जानता तक नहीं हो अजे मेरे पती है हर्शाद चौदरी मेरे जेट प्रमेश चौदरी अनन चौदरी अजे इनि तुमसे कुछ काम है क्या? अपन से? अरे ये कही कोई naatak company वाला तौ नहीं है देग रिटा बैन अपने शोग औक चड़ दिया लह भी ने- Tory comments नाating तो करना है लेकिन शोग नजी अजे पुन्य का काम है फ갈 भी बड़ा मीठा है अच्छा सुना है तुम एक्टर बहुत पहुचे हुए हो प्राइस तुम्हारी प्लाट हमारा पुना में क्या पुना में अरे पहले बोलने का दाना इतनी सारी बातों में पहला मतलब का बात बोला है वो क्या है ना पुना में तो अपना दिल रहता है ना तो क्या अरे तुम लोग कैसी बाते करे हो हम दूसरी तरह की बाते भी करते हैं आजे हम जानते हैं कि तुम बहुत अच्छे कलाकार हो हम उसकी कीमत देने के लिए तयार हैं काम होते हैं तुम्हें तैशिदा पैसा मिलचाएगा यह डुटी किया किया तो काई को टाइम खुटी किया पहले से अच्छा अच्छा बात क्या होता तो और को बात करने का जरूती नहीं पड़ता ना अरे मंजूर है दसलाक रुप्या देगा ना मंजूर है लेकिन लेकिन मैं तो अजय हूँ तो मैं अमर कैसे बनूँगा इस तस्वीर को जरा गौर से दिखो जी मैं वैसे भी हर काम बहुत गौर से करता हूं साब इसलिए कहने की जरूत नहीं पड़ेगी यह परभागर भहिया और साथ में हो तुम यानि क्या मर आज से पंदरा साल पहले वाले है बस तुम सिर्फ इस तस्वीर को अपने पर्स में रखना हो यह होगा तुम्हारा एंट्री पास दिवान दीनानाद के खांदान में घुशने का ard यह है तुम्हारा दूसरा जर्या इस कैसर्ट में गाना है जो पंदरा साल पहले धीनाद जी तुम्हारे लिए गाते थी इससे तुम्हें अच्छी तरह से याद करना है Sur, Tald और Geet अए और यही होगा तुम्हारा उस घर में बसने का लैसेशन है अब मैं तुम्हें बता तुम सुन रहे हो न आजे, आपने मुझ से कुछ कहा, तुम्हारे अलावा यहां और आजे कौन है, आजे, कौन आजे, आपको जरूर कोई गलत फेमी हो रही है साब, मैं आजे नहीं, मेरा नाम तो अमर है, अमर, रभाकर, चोदरी, मैं हूँ, मैं हूँ, चिंता करने के कै क्कोई बातती है, और? चोरर आऑ! यह शूर कैसा है, जिवान साहब, इनोंने चोर पकला है, रामसा पुलिस को फोन करो चोरी करता है चल देखे तो सही इसने चुराया क्या-क्या है यह यह राम सेंग ठाड़ो यह तो प्रभाकर भईया की तस्वीर है बोल यह तस्वीर तरपास आई तुभाश छोड़ दो इसे लेकर भईया तहां इने छोड़ दो तुम यहाँ चोरी करने आए थे मैं तुम्हें मूंगा ही नाम दूंगा सच-सच बताओ यह तस्वीर तुम्हें कहां से मिली और यह पर्स किसका है यह यह पर्स मेरा है मुझे माफ कर दीजिये प्लीज अगर ये पर्ष तुम्हारा है तो ये पंदरा साल पुरानी तस्वीर तुम्हे कहां से मिली मिली नहीं बाबुजी यह मेरे बच्पन की तस्वीर है मैं सच बोल रहा हूँ कई सालों से मेरे पास है जूट बोलता है पूरा नाम बताओ श्री प्रभाकर चौधरी तू प्रभाकर चौधरी का बेटा अमर है और मुझ बूरे को नहीं पैचानथा पच्पन में मेरे इलावा तो तू किसी को भी नहीं पैचानथा था मैं कुछ समझा नहीं एक बाद सीने से लग जा सब समझ जाएगा देखे या तो आप लोग मेरे साथ खिलवार कर रहें या आपको कोई बहुत बड़ी गलत वहमी हुई है खिलवार तो तेरे बाप ने पूरे पंदरा साल तक मुझसे किया है कहां है पर भाकर उनको तो मरे हुए चौदा साल हो गए नो तो वो उससे पहले कैसे मर सकता है कैसे हुई थी उनकी मौत मुझे तो कुछ ठीक से याद नहीं लेकिन सुना एक्सिंट हुआ तो लेकिन बाबुजी मेरे पिता की मौत की ख़वर सुनकर आप क्यों इतने दुखी हो रहे हैं दुखी तो परभाकर को होना चाहिए था मेरी मौत पर पेरी अर्थी उठाते वक्त परभाकर मुझ बननसीब का छोटा भाई था और तू अब चोर नहीं तिवान दिनाना का बती जा नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता मैं और आपका मुझे तो यकीन ही नहीं होता कि फिर भाईया यकीन तो मुझे भी नहीं होता अगर यह अमर है तो इससे वह गाना याद होना चाहिए जो अमर के बचपल में आप उसके लिए गाया करते थे हाँ हाँ याद है वह गाना जो मैं तेरे लिए गाया करता था तब तू बहुत चोटा था याद है ना याद कर तू वह गाना नहीं भूल सकता याद कर हो घो हो घो हो तेरी मेरी जिन्दगी वक्त का साथ है एक पल खुश है तो एक पल नाराज है तेरी मेरी जिन्दगी वक्त का साथ है एक पल खुश है तो एक पल नाराज है एक पल खुश है तो एक पल खुश है थोड़ी सी थोड़ी सी खुशियां है रिष्टे है नाते है रस में है एक पल खुश है तेरी मेरी जिन्दगी वक्त का साथ है एक पल खुश है तो एक पल नाराज है नाराजगी का लफ़जब हमेशा के लिए अपनी जिन्दगी से निकाल दो जिए अगर आप माभारत के वक्त पैदा होते ना तो जरूर दोड़ाचारे होते हैं ऐसा तीर निशाने पे तो अरजुन कभी नहीं लगा होगा कमाल है कोई मेरी तारिव भी नहीं करता कि कितना जबरदर सेक्ट ढूनके दिया है अरे जबरदस वो टपोरी ऐसा भोला पंचेरे पर लाया एक बार तो मुझे लगा जैसे असली अमर गाना गार है उस नर्स को देखा था उसके चेहरे की तो हवाई यह उड़ गए थी मुझे तो लग रहा है कि उसने अपना सामान भी बटोरना शुरू कर दिया होगा यहां तक तो बभवान ने हमारी सुन ली बस अब टीक टाक ऐसा ही चलता रहे यह तुम क्या कर रहे है बीस करोड रुपिया गिनने की प्राक्टिस कर रही हूँ और फिर क्या हुआ वो मेंट की जो थी ने वो फुदक कर तालाब की अंदर है हाँ वाँ अमर बेटा तो नाम बभव जीते रहो लगता है देर से उठने की आदत है जी बभव जी जब नो कोई सुलाने वाला हो नाहीं कोई जगाने वाला हो तो आख अपनी मर्जी से ही खुलती है हा चाहले तुम अपने चार चाचाओं की फॉश से मिलो यह है स्वीदीम यह किदार आए यह सुआती यह पथली नाम इसका है पभली और घपशा इसकी खासित है कि जब सब शो जाती है यह उड़ जाता और जब सब उड़ जाते हैं तो यह सो जाता है पेटा जी, तुम्हें यहां किसी किसम की परिशानी तो नहीं न? बस एक ही परिशानी है बाबुजी, जितना प्यार मुझे यहां मिला है, मुझे उसकी आदत नहीं है आदत डाल लो बेटा, जो अभी मिल रहा है, उससे सौ गुना जादा प्यार तुम्हें हमें देना होगा हम से इतने सालों अलग रहने का जुर्माना पाबुजी, मैं तो आदत डालूँगा, लेकिन अब आप भी मुझकराने की आदत डालीजिए इतने साल, आप भी कहा मुझकराए होंगे अमर, ये पुराने हिसाब किताब बाद में देखेंगे पहले तु दिवान दीनानात का पूरी तरह से बती जा बन जा राम सिंग, जी साहब, अमर को ले जाओ, जी, और इसको नए कपड़े दिलवाओ, जी कम से कम तीस जोड़ी कपड़े बाबुजी, तीस जोड़ी, किसलिए है? पंदरा तेरे हमारे बगार गुजरे जनम दिन के तोफे और पंदरा तेरे बिना गुजरी हमारी दिवाली के तोफे शाम सिंग, ले जाओ आईया, अमर बाबु अमर पाजार जाते जाते गाड़ी में हमें ताउ जी कहने का रियास कर लेना बच्पन में जब तू तोटली जबान में कहता था ना ताउ जी ताउ जी अब देखें तेरे मूँ से कैसा ड़कता है अरे राम सिंग तुम घर चलो मैं कुछ काम आम निप्टा के आता हूँ लेकिन आपको जाना कहा है मुझे बताईए मैं आपको ले चलता हूँ राम सिंग मेरी पिछली भी एक जिंदेगी थी तो साहर है उसमें कुछ दोस भी थे बस उन्हीं दोस्तों को मिलकर आता हूँ तुम चलो पर अपना पता तो बताते जाए यार राम सिंग अब तुमसे क्या चुपाना यार मेरा पिछला हर पता बिलकुल ला पता है अब सड क्या आप मुझसे शादी करेंगी काया बतामीज मैं बोल रहा हूँ समझ जिसके पास आपको रखने के लिए दिल तो है लेकिन कमबा घर नहीं है आजाए, तुम पूना में और सब कपड़े, मामला क्या है? तुम बस यूं समदलो, ये मेरे नए ड्रामे का कॉस्ट्यूम है ड्रामा? वगल तुम तो कह रहे थे के तुमने थ्याटर छोड़ दिया छोड़ तो दिया था लेकिन एक बुढ़े, बेबस, बुज़ूर की मजबूरी देख फिर इसे बगड़ लिया दिवान दिनाना जी का नाम तो तुम्हे सुना होगा पूना में उन्हें कौन नहीं जानता सुमन, उनका अमर नाम का एक भतीजा था जो करीब 15 साल पहले खो गया जिस पर वो जान चिरखते थे तिवान साब अब कुछी दिनों के मेमान, उनकी आखरी खौयश थी कि मरने से पहले वो सिर्फ एक बार अपने उस भतीजे से मिलने इसलिए जब उनके भायों ने आकर मुझसे अमर का रोल करने के लिए कहा, मैं मना नहीं कर पाया क्या, मतलब तुम हाकीकत में किसी के घर में रहकर ये सब करोगे अजय तुम जानते नहीं मैं सिर्फ इतना जानता हूं सुमन कि जब इंसान की आखरी खौयश पूरी नहीं होती उसे अपनी सारी जिंदगी बेमाने लगने लगती है मैं नहीं जानती थी आजय कि तुम दूसरों के जजबात की इतनी कदर करते हो अरे देखो ना तुम्हारे जजबातों की कदर करके मैं यहां तक चला है चलो घूमने चलते हैं घूमने चलना है तो छे बजे तक इंतिजार करना पड़ेगा क्यों-क्यों? Because now I'm on duty भाहिया हम चल के खाना खाली जी ना रात बहुत हो गई बात रात तो मेरे अमर के लिए भी हो गई होगी लेकिन खाना हम अमर के साथ ही खाएंगे हले हो जब भी आए बहुत ही अजीब निकला यह एक्टर तो एक्टर लोग मूडी होती है क्या दस लाक रुपय में भी उसका मूड नहीं बना यह सब फीस बढ़ाने के चोंचले हैं बंगले को देकर आखे फट गी उसकी और रात बर में नियत खराब कहता तो बढ़ा देता अकर वो नहीं आया तो कल सुपह बंबई निकल जाईए मुझे तो ऐसे लग रहा है जैसे गाजर का हलवा पकर रहा था और बीच रात में गैस खतम यह लो आगे आग गैस का सिलिंडर कात आप तक कितने घंटों से तेरा इंतिसार कर रहे है आय देखो सब तै हो चुका है सुबान से मत फिर न और जाड़ा भाव नहीं खानेगा समझा साला बंधुआ मजदूरी कर रहा है इदर मैं गले में पट्टा बांद के पाल तुनी बननेगा मेरको और हां एक बात तुम सब लोग कान खोल कर सुनलो क्याम करनेगा मेरा अपना अलग स्टाइल है तुम लोगों के वास्ते ही अक्का नाटक में खोद लेकर रहा है इसलिए कभी एंट्री करने का और कभी एक्जिट करने का यह मैं डिसाइड करूगा क्या आजे अमार अमार यह तो सिर्फ इतना ही कह रहे थे कि दिनानाद भाया ने तुम्हारे इंतिजार में अभी तक खाना भी नहीं खाया बहुत परिशान है वो अभी तुम लोग मेरे को इदर रोक लेगा तो अंदर जाके नाटक का अगला सीन कॉन करेगा तुम लोग अब बोलो अंदर जाओं क्या जाओं साला तौजी अमर अमर कहा है तू तौजी अगर आप बादा करते हैं कि आप मुझे डाटेंगे नहीं तो ही मैं अंदर आऊंगा आरे बाबा सामने आएगा तभी तो डाटूंगा ना तौजी अब देखिए ना तौजी आप ही ने मुझे कहा था ना के बिटा मुझे तौजी तौजी कहने का रियास करो भई तो मैं कर रहा था तौजी हाँ वो तो कहा था लेकिन ये तो नहीं कहा था प्लीज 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 तौजी प्लीज जूजे खिलाए करते थे, है ना तौजी? तू इतना दुख देता है के आंसु निकल पड़ते हैं और इतना सुख भी के फिर आंसु निकल पड़ते हैं तुझे तो मैं अपने हाथ से खाना खिलाओंगा। लेकिन अब मेरी उमर भी हो गई है कि तुम मुझे अपने हाथ से काना खिला है क्योंकि बच्चे और बूड़े एक बराबर हो जाते हैं लेकिन देर से आने का एक जुर्बाना था वो क्या ताउजी? वो कुर्सी तू जलाएगा पिलकर लीजे ताउजी आ भाई तुम लोग खाना शुरू करो हम तो आज अमरत पान कर रहे हैं ये ये ले आ रहा बच्पाना नहीं अजय चिचच अजय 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 सो गए क्या? यहाँ अजय नहीं अमर सो रहा है अजय को ढूड़ना है तो किसी और घर में जाके ढूड़िये अरे वाह ये तो नीन में भी रोल में सो रहा है ये तो शकल सही उच्छकोटी का कलाकार लगता है भाई सुबह का अकबार आने में भी वक्त है बीच रात में आकर क्यों ख़बर सुना रहे है अरे भाई हमारा वो पिछला कहा सुना माफ कर देना तूने तो क्या सीन फिट किया या भाई साब अब तुम्हें पुरी तरह से अपना बतीजा समझने लगे है भाई भाई वाई कितने महान हैं आप लोग मेरा लिखा हुआ सीन इस वक्त आकर मुझे ही सुना रहे वाई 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 हम तो सिर्फ यह कहने आये थे उस नर्स का इस घर से कुछ इंतिजाम कर दो मेरा कहने का बतलब है इस घर से उसका पत्ता कर दो तो आप लोगों को क्या लग रहा है कि मैं सो रहा था इस वक्त मैं उसी सीन के बारे में सोच रहा था खामका के डिस्टरब कर दिया सोचने दो सोचने दो एक्टर लोग ऐसे ही सोचते हैं लीटा भी ऐसे ही सोचती है गुट नाइट गुट नाइट लुटी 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 लुटी। लुटी लुटी by बहा वुटी हलो हलो कामनी हाई आज के बारे में कुछ याद है अरे बबा मुझे याद है मैं तुम्हारे पासे आने की तयारी करें हूँ चल्दी आना डालेंग अभी आए बाई कि याद हुआने मैं अर बारे रबाती दो करें है देखो ना देखो ना देखो मुझे एसे डरता है दूरु सोचो ना सोचो ना सोचो ना यारा क्यों तुछ पर दरता है दूरु कैसे बताऊं चाहत का जादू मुझ पे भी चानी लगा हावो मैं खोते मैं भी वो खाती दुनिया पसाने लगा देखो ना देखो ना देखो ना देखो ना देखो मुझे ऐसे बरता है दू ओ सचोना सजोना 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 यारा क्यों तुझ पे मरता है दिल प्यासीत मी जवाँ मौसं है पत्वमाँ तुआ सवाँ ने है भुआँ छेरो ना चानी जवाँ प्यासीत मी जवाँ आखे मिली तो जाने तमना दिल गुन गुना ने लगा कैसे बताओं चाहत का जादू मुझ पे भी चानी लगा ओ सचोना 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 यारा क्यों तुझ पे मरता है दिल आखे मोँ तुझ तुझ तूमने चाहत के एषिए ... लो बख़ियो बख़ियो झाल आबाहों में जरा यो ना पलके छुका तेरी प्यारी अदा देखों है तिर रुबाद आबाहों में जरा यो ना पलके छुका तेरी प्यारी अदा देखों मैं दिरुबाद मेरी दिवाने की प्यारी तेदा मुझको जगाने लगा हाप में ख़ों के मैं भी वफाती तुरिया बसाने लगा सुचो ना सुचो ना सुचो ना सुचो ना यारा क्यों तुछ पी मरता है दिल दिल दरता है दिल मरता है दिल दरता है दिल क्या देखा उस नर्स का चाल चलन एक ग्लुकुस की बोतर दो-दो मरीजों को चड़ा रखी है यहां रोमान्स दीनानाथ के साथ और बाहर अपने आशिक के साथ यह तो एक एक M-T-V का प्रोग्राम दो-दो चैनल पर चल रहा है यहां भी गाना वहां भी गुन-गुनाना पैसा दीनानाथ का बट और लेगी और प्यार अपने आशिक का माफ कीजेगा लेकिन मुझे नहीं लगता कि यह आपके किटी पार्टी का वक्त है कामिनी के कैरेक्टर पर कॉमेंटरी करने के बजाए अगर हम लोग यह सोचे कि हमें आप आगे क्या करना है तो बैतर होगा तुम और तों की बातों में मत पड़ो यह सोचने का काम हम मर्दों का होता है और मैं सोच चुका हूँ तुम सीधे दीनानाथ के पास जाओ और उन्हें जाके उस नर्स की हकीकत बताओ ठीक है मैं तो अभी चला जाता हूँ लेकिन कहीं अगर ताओ जी को मुझ पर शक हो गया और सारी की सारी हकीकत बाहर आ गई तो आप लोगों की कहानी तो यहीं खत्म हो जाएगी अगर आप लोग सीधा सबूत लेकर उनके पास जाएंगे तो उनको आपकी बातों पर भरोसा जरूर होगा उस नर्स और उसकी आशिक की तस्वीरे जाकर दीवान दीनानाथ जी के सामने पटक दीजिए कुछ कहने सुनने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी लेकिन यह तस्वीरे आएंगी कहां से मामूली सी बात है कोई 24 गंटा उस पर नजर रखे यह काम रमेश कर सकता है नहीं नहीं रमेश नहीं नजर इने कहीं रखनी पड़ती है और यह पहुँच कहीं और जाते है पता चला शेर के शिकार के लिए भेजा था, खुद ही शिकार होकर वापस आये कहीं नरसी निगल गई तो मुझे तो लगता है इस काम के लिए आनन भाई आटी क्यों मैं यह रिस्क्यों लूँ, सुना है सुभाश तस्वीरे अच्छी खिषता है अरे नहीं नहीं यह और तस्वीरे इन्होंने तो कभी कैमरा पास से देखा तक नहीं है अच्छा चलिए मान लीजिए यह तस्वीरे मैं आपको खीश कर लाकर दूँ जब सब पीछे हट रहे हैं तो तुम्हें क्या पड़ी है अच्छा ठीक है ठीक है यह तस्वीरे मैं यह आपको लाकर दे दूँगा लेकिन दीवान दीनाना जी को यह तस्वीरे दिखाने आप मेंसे जाएगा कौन और मुझे नहीं लगता कि आप मेंसे कोई और भी यह पंगा लेने के लिए तयार होगा नहीं इसलिए मुझे जो करना है खुद ही करना होगा अरे क्या हुआ कामनी में यही से टेक्सी पकड़कर आफिस चला जाता हूं क्यूं पता नहीं क्यूं हमेशा मुझे यही खत्रा लगा रहता है कि हमें कोई साथ देख न ले असल खत्रा तो उस अमर से लगता है मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि यह दिनानात का खोया हुआ भतीजा है यह उसका अचानक से यहां पे टपकना इत्तिफाक हो सकता है कामनी मगर तुम अपना हर कदम यह दोनों बातों को ध्यान में रखकर उठाना कि मुम्किन यह भी है कि यह अमर असली अमर हो और गुंजाश यह भी हो सकती है कि यह नकली हो विदोद अमर के असलियत का पता नहीं लगा जा सकता तुम्हें इस सब में पढ़ने की ज़रूत नहीं है दिनानाच जी को लेकर जो हमारा प्लान है हमें उसे के मुताबक चलना है और तुम वही करती रहो जो तैह हुआ है कामनी आज से हम जितना कम से कम मिलें और तुम जितना दिनानाच जी के आस पास रहो उतना अच्छा हो ताउजी ताउजी प्लसेट क्या भाव लगाता है अचेन तने बेचनी है ने ने शिर्फ आपको दिखाने के पैसे मंग रहा हूँ अरे क्या सेट तुम भी बेचने का नहीं यार मनने तो अचेन बड़ी भारी लागे है सेट जी अगर इसके भारी दाम दोगे तो इससे भी भारी माल है मेरे पास रुपया तो चोखा मिले गया सेट पन भाव तो वजन करा के कैसा कूँ ठै रुको मैं अबार आऊँ अरे जल्दी आना सेट दिवान साहब सब जगा तलाश कर लिया लेकिन वो चेन कहीं नहीं मिली फिर वो चेन गई कहाँ जमीन खा गई या आत्मान निकल गया इस हवेली में न कोई बाहर से आया न कोई बाहर गया तो उने की चेन तो एक मामूली चीज है लेकिन दिवान दीना नाथ के यहाँ चोरी में बहुत बड़ी बात है बहुत बड़ी बड़े भाईया हम लोगों में से आजकल तो उस कमरे में कोई आता जाता भी नहीं है कामीनी तुमने तो वो चेन नहीं देखी भाई साब के कमरे में तो तुम्हारे सिवाब कोई आता जाता नहीं तुम्हारा मतलब ही कि वो चेल नहीं, हम लोग ऐसे सोच भी कैसे सकते हैं, यह कहना ही चारी थी कि शाय तुम जेन रखकर कहीं भूल गई हो, मैं तुम लोगों का मतलब अच्छी तरह से समझती हूँ हमारे भरोसे का मतलब अगर तुम समझती हो मैंनी, तो किसी की बात समझने की तुम्हें जरूरत नहीं भाया, चोर तो हम में से ही कोई एक है न, और हम में से यहाँ सिर्फ एक आदमी मौझूद नहीं है अमर, वो कहां गया? तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? यही कि जब वो यहाँ लौद कर आए, तो उसे हम पूछेंगे, शायद वो कुछ चेन के बारे में जानता हो अमर के बारे में बाईशाब सब कुछ जानते हैं यह भी कि वो यहाँ आने से पहले क्या था और यहाँ पर क्यों आया? मिन्नी अनन, कौन है? इन्पेक्टर टांबे, यह कैसे आना हुआ? बिवान साब, यह सक्स आपके सोने की चेन जो एलिशाब में बेशते हुए पकड़ा गया है अ अ अ देख खूल दरह यह चेन यह चेन इंस्पेक्टर, कल यह शक्स बाजार में दिवान दीनानाद को बेचता हुआ भी दिख जाए तो इस पर शक मत कीजिएगा यह तो मारा दाड़ना बतीजा अमर है बतीजा? हाँ, यह सोने की चेन हमने इसे बाजार में बेचने के लिए बेजा था जब से यह चेन हमारे घर में आई है हमारी तो किसमत इस हो गई है और बतकिसमत ही देखिए के आप फिर इसे हमारे ही घर में ले आए हैं I am sorry, दिवान साब, very sorry It's all right Mr. Amar, I am very sorry, मुझसे गलती हो गए दौजी प्लीज, प्लीज दौजी आप मुझे डाटिये, मुझे मारिये मुझे पर कोड़े पर साये लेकि मैं आपके हाथ चोड़ता हूँ आपके पाउ परता हूँ मुझसे इस तरह पीट मत पोड़िये मत पोड़िये मैं तुझे बड़ी से बड़ी सजा भी दे दूं, अमर लेकिन जो सजा तुने मुझे दी है उसके आगे हर सजा बहुत छोटी होगी तौजी प्लीज मुझे माफ कर दीजे तौजी मुझे माफ कर दीजे लेकिन तौजी दिवान दिनानाद का इस सर्दार भतिचा, मैं एकदम से कैसे बन जाओं ताउ जी, ताउ जी, इतने साल मुझे रोकने डोकने वाला, रूटने मनाने वाला, मुझे डाटने साजा देने वाला कोई था ही नहीं, जो जी में आता वही करता, मुझे, मुझे जोए की बहुत पूरी आदत पड़ गई थी ताउ जी, और आप नहीं जानते, जब मैंने इस मंदिर में कदम रखा था, पेर पूरी तरक की जडवे धसे होई थे, पेरे सर पर तीन लाख रुपे का कर्स था, जो मैं जोए में हार चुका था, और ताउ जी, पूरी तरह आपका भतिजा बनने से पहले, मैं अपने सर से हर कर्स को उतादेना चाहता था, मेरे पास कोई और चारा नहीं था, इसलिए मुझे ये आखरी चोड़ी करनी पड़ी, बाफ कर दिजिए ताउ जी, मुझे बाफ कर दिजिए, मुझे बाफ कर दिजिए, आमार, तू एक बार अपने ताउ से कहकर तो देखता वो तेरे सारे करसदारों को बिना मोल भाव के खरीद लेता अरे दिवान दीना ना चौधरी इतना भी गरीब नहीं कि जुए में हारे वे तीन लाख रुपए की पेमेंट के लिए वो अपने बतीचे को चोरी करने पर बजबूर करते आरे अमर दुनिया में जुआ कौन नहीं खेलता बाश्या तक्स के साथ जुआ खेलता है तुमाही तलवार के साथ जुआ खेलता है मुदबर कलम के साथ जुआ खेलता है और जिसके पास कुछ नहीं होता वो गौडियों और पैसों से जुवा खेलता है पैदा कर आज के बाद तु जिन्दगी में जुवा कभी नहीं खेलेगा कभी नहीं तो जी कभी नहीं राम सिंग जी सब तज़ारी में से तीन लाख रुपए निकाल कर अमुर को देदो जी जा और आज ही अपने करजदारों क कभी नहीं का करज़ा उतार कर पर उचा करके अपने ताउ के पास वापसा राम सिंग लेजाओ इसे जाव मत जाओ हुआ है हुआ है क्यों यह तीन लाख रुपए लेकर खिसक रहे थे पटुए ने कभी सो रुपए का मुझ नहीं देखा और कहते जुए में तीन लाख आ रिया यह हमारे हक का पैसा है इसे हमें लोटा दे घोचो यह मेरे कलाकारी का इनाम है अक्सर अच्छा सीन देखने के बाद लोग तालिया मारते हैं और आपके वो दीनानाची जो है वो पैसे उड़ाते हैं यह पैसा मैंने अपने टैलेंट से कमाया है क्या इस तरह के सीन दिखा द आदर की पूरी ज्यादत अपने राप करवा लेगा नहीं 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 पूरे में मेरे को इंट्रेस्ट इस नहीं है जितने की जरूरत थी उत्रे का बंदोबस में कर चुका हूं भाया जितनी भूख उतनी ही मैनद क्यों है तुझे तीन लाख उर्पे मिल गए ना अब दे करूंगा के अंदर जाके दिनानाच जी के सामने एक नया सीन कर दूंगा जिसमें आपकी सच्चायों पर से परदा उठ जाएगा मेरे नाम के दसलाख रुपे मैं तो ले लूँगा लेकिन उसके बाद आप लोगों का क्या हाल होगा ये आप अच्छी तरह जानके तो अब कर दो जाएगा का क्या है उपरवाले नीली छतरी तले मने प्यार की छोपड़ी बनाई इस छोपड़ी में दिलकश धड़ी में चाहत की खटिया पिछाई उपरवाले नीली छतरी तले मने प्यार की छोपड़ी बनाई इस छोपड़ी में दिलकश धड़ी में चाहत की खटिया पिछाई कब होगी हमारी सागाई उपरवाले नीली छतरी तले मने प्यार की छोपड़ी बनाई इस छोपड़ी में दिलकश धड़ी में चाहत की खटिया पिछाई कब होगी हमारी सागाई परवाले नीली छतरी तले मने प्यार की छोपड़ी बनाई इस छोपड़ी में दिलकश धड़ी में चाहत की खटिया पिछाई मैं भी हूँ राजी ये भी है राजी रोके का कैसे अब हमको पाजी वा मैं भी हूँ राजी ये भी है राजी रोके का कैसे अब हमको पाजी दिलकश धड़ी दुआ सुन ले तू सता मेरे खाबों की दुनिया बसा दे उना सता तेरी मर्ती है क्या अब चलती से मुझ को बता दे तब मेरी सजेगे कलाए, तब मेरी सजेगे कलाए, कलाए सुनिये, सुनिये, ये क्या हो रहा है? उपर वाले हैं निली छतरी कले, मैंने प्यार की छोपडी बनाए आरे इस जो बड़ी मैं, दिल कशे घड़ी मैं, चाहत की खतिया भी चाए ये है कमारा, मैं हूँ कमारी, जल्दी मिला दे जोड़ी हमारी अरे ये है कमारा, मैं हूँ कमारी, जल्दी मिला दे जोड़ी हमारी मिटे ये दूरिया, हठे तनखाईया, मैं हे खूबाता कुंधुध भुठाओं हो खिले अंग्डाईया, बचे शेहनाईया, इसे बंदों में अपनी बसाओं इसे मेरी बना दे लुकाई, हो इसे मेरी बना दे लुकाई, तु गाई उपर वाले है निली छतरी तले, मैंने प्यार की छोपडी बनाई इस छोपडी में दिलकश घड़ी में चाहत की खटिया बिछाई अमर, अमर, अरे गुड बॉर्निंग तौजी, जी ते रहो, अमर, जब से तु यहां आया है, मैं बहुत डर्पोक हो गया हूँ, डर्पोक, हाँ, शाम को जब सूरज डूपता है, तो दिल में एक डर उबरता है, कैसा डर, यही के तु अभी तक घर पहुंचा है के नहीं, अगर नहीं तो फिर कहा है, कहीं अपनी ना समझी में किसी मुसीबत में न फस गया हो, ओ ताओ जी, अब मैं बच्चा नहीं रहा, बड़ा हो गया हूँ, अरे मेरे सामने तो बड़ा नहीं हुआ ना, अभी तुझे मेरे सामने भी बड़ा होना है, इस डर को खतम करने का ए मैं ऐसी चीज लाके रखतू हूं कि जो तेरे लॉटने की गरंटी हो तौजी मैं कुछ समझाने पहले ये समझ ले कि मैं जो कहने जा रहा हूं उस पर भैस कोई नहीं मैं फैसला कर चुका हूं तौजी आपका फैसला सरांखों पर लेकिन कौन सा फैसला तेरी शादी का अरे तेरे शादी के रिष्टे की बात मैं चारों तरफ भेज रहा हूं तौजी मैं तू भले शादी ना करना चाहता हो पर मैं तेरी शादी करवा के रहूँगा ताउजी बात वो नहीं है, दरसल बात तो यह है कि अच्छा अच्छा, इस मौमले में भी तेरे दिल पर कोई करदा चड़ा हुआ है क्या अरे ये तो सोने पे सुहागा, नो मंगनी, पच बया जल्दी से मुझे उस लड़की से मिलवा ताउजी, एक छोटी सी प्रॉब्लम है, वो लड़की बहुत गरीब है लड़की वो तेरे लिए होगी, मेरे घर की वो लक्षमी होगी और लक्षमी कभी गरीब नहीं हो सकती यह तो मुझे कहां ले आयो जाए, चलो बाहर चलो, कोई देख लेगा तो आइतराज करेगा अरे सुमन, इस चार दिवारी में किसी का आइतराज आ ही नहीं सकता, पूछो क्यों? क्योंकि यहां सिर्फ हमारी हुकुमत चलती है, तुम हो मलिकाय फ्लाइट और हम शाहिन शाय फ्लाइट तुम्हारा मतलब है? यह फ्लाइट हमारा है? बिलकुल, तुम बस यूं समदलो सुमन, कि इतने सालों जो मैंने अपने कला की पूजा की है आज उसका प्रसाद मुझे एक साथ मिल गया, दीवान दीनानाच जी के भतीजे का रोल मैंने कुछ इस खुवी से निभाया है, क्योंकि खुशी देखकर उनके भाईयों ने मुझे माला माल कर दिया और उन्हीं पैसो से मैंने अपनी प्यारी सुमन के लिए एक छोटा सा मगर प्यारा सा घर खरीदा है, कैसा लगा यानि कि अब हम शादे कर सकते हैं अफकोस, लेकिन अब तुम्हारी शादी अजय के साथ नहीं, अमर के साथ होगी अमर के साथ? देखो, दिवान दिनाना जी मरने से पहले अपने इस भतीजे अमर के सर पे सहरा देखना चाहते हैं अरे मैं तो उन्हें उनके होने वाली बहो का नाम तक बता चुका हूँ सुमन, अब वो तुमसे मिलना चाहते हैं प्लीज अजय, मुझे अपने इन नाटकों में शामिल मत करो ओ, कम ओन सुमन, उनके भतीजे होने का नाटक तो मैं कर रहा हूँ तुम मेरे होने वाली बीवी होने का नाटक थोड़ी कर रही हो, वो तो हकीकत है, है न? क्या? अमर, तु गलती कर रहा है तौजी गलती? बहुत बड़ी गलती तौजी, मैं कुछ समझा नहीं तौजी अरे पगले, इतनी अच्छी लड़की मिली है तुझे और तु अभी तक तुमारा ही गूम रहा है हीरा तो ढून लिया, लेकिन उसकी कदब नहीं जानता इससे शादी करने में तुने जितनी देर की है न, मैं उतनी जल्दी इसे अपने घर की बहु बनाने में करूँगा राम सेंग, जी दिवान साथ हाँ जी पंड़त को भुला कर शादी का बहुरत निकलवाओ और आमर और बेटी क्या नम बताया? जी सुमन आमर और तुमन की शादी का इलान करवा था जी बाबु जी बाबु जी, बड़ो का फैसला हमारे लिए हुपम है पर आग्या हो, तो मैं अपने मामा जी को ये खुशखबरी सुना कर उनकी भी इजाज़त लेलू भाई आज ही शाम को हमारे घर पर उनकी दावत बाबु जी, वो तो बंबय में रहते हैं मुझे वहां जाकर उनका आशिरवाद लेना पड़ेगा और तुम्हारे मावाद एक एकसिडेंट में उनकी मौत हो गए ओ, मेरे जैसा दर्द तेरे सीने में भी है तु बहु बनकर आएगी ना तो मैं तेरी वो कमी पूरी करने की कोशिश करूँगा जा बेटी, अपने मामा जी से इजाज़त लेकर आजा तब तक मैं इस नालायक को लायक बनाने की कोशिश करूँगा और हाँ वकिल साब, कल जो कागजा दिये थे, वो चेक कर लिये ना सारे चेक कर लिये, not to worry, okay Morning Sir Good morning Sir Good morning Sir अमार जी, यही है वो ओफिस जहां हमने अपनी पूरी जिंदगी बिताई है तिवान दीनानात ने जो हस्ती जो वजूद बनाया है वो सब इसी आफिस की पदावलत है आज से यह आफिस तुमारे हवाले इसकी देख भाल तुम करोगे ताउजी, ऐसी भी क्या जल्दी है? पहले यहां का सारा कामकास तो सीख लूँ, उसके बाद यह जिम्मेदारी भी उठा लूँगा लेकिन ताउजी, बूर्निंग सर्व आप में मुझे याद किया सर् विनोद यह आमर है हमारा भतीजा धीरे धीरे हमारी कंपनी का सारा कारोबार यह अपने हाथ में ले लेगा अपकोर्स विद यूर हेल्प एंड गाइडन्स अमर यह मिस्टर विनोद, हमारी कंपनी के जनरल मनेजर यह वेरी डेडिकेटेड ओनेस्ट यंग मैं पस यह समझ लो के हमारी कंपनी के कारोबार की जानकारी हम से जादा इसे है आप से मिलके बड़ी खुशी हुई विनोद साथ मुझे भी, सेम हीर क्या कह रहे हु, कामीनी काशिप, ओफिस में दीनानाथ का सबसे बड़ा वफादार बना हुआ है और ऐसा वफादार, जिसने उनका पूरा कारोबार अपने हाथों में किया हुआ है और तो और, जब दीनानाथ जी उस कमजर्व की तारीफ करना शुरू करते है तो वो तब तक नहीं रुकते, जब तक उन्हें रोकाना जाए ये तो बड़ी जहरीली नागन निकली और उसका जोड़ीदार ना कुंडली मारकर भईया के बिजनेस पर बैठा हुआ है कोई आदमी इस हद तक गिर सकता है कि खुद अपनी प्रेमिका को जान बूच कर दीनानाथ पर डोरी डालने के लिए भेज सकता है इसमें चीकी क्या बात है करोडों के वारे नयारे हो जाएंगे उस विनोथ को तुम पर शक तो नहीं हुआ ना मुझे नहीं लगता लेकिन उसको लेकर मेरा शक अब यकीन में बदल गया है जब आफिस में विनोथ से मेरा आमना सामना हुआ तो मुझे देखकर वो कुछ बॉकला सा गया था हात मिलाया तो उसके हाथ ठंडे पड़ गए थे अरे ठंडे तो हम पड़े हुए है सब कोई समझ कर भी कुछ नहीं कर पा रहे है जिस दिन मेरा दिमाग खराब हो गया न उस नर्स और उसके आशिक पे काड़ी चड़ा दूँगा क्या उमर है आपकी यह कोई 45 के असपास क्यो 14 साल कैद बामुशकत याने आप यह सारी मैनत रिटार्मेंट के बाद के लिए कर रहे हैं यह लडाई एदबार की है कामणी और विनोद एक तरफ और आप सब एक तरफ सवाल तो यह है कि दीनानाजी किस पर ज़्यादा विश्वास करते हैं आप पर या उन पर करते तो उन पर ही है न और हम कुछ नहीं कर सकते आप लोग शायद कुछ नहीं कर सकते लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ वह सीन में अलड़ी सोच चुका हूँ हलो हलो कामणी आज से न हम मिलेंगे और नहीं फोन पर बाते करेंगे जब तक ये प्लान कामियाब नहीं हो जाता क्यों? ऐसा क्या हुआ? आज दीनानाथ जी अमर को लेकर आफिस आये थे और वो जिस अंदाज से मुझे देख रहा था मुझे लगता है उसके हाथ कोई सबूत आगया है सबूत? कैसा सबूत? यह मैं नहीं जानता कामिया, तुम अमर पर नज़र रखो और देखना कोई गलती ना कर बैठना वो जरुवत से जादा चालाक लगता है हाँ, मार्केट जाएंगे और मार्केट के बाद फालन भी होकर हम अरे अमर तुम? कुछ कां था? हाँ, ऐसे ही, सोचा तुम्हें गुड़ नाइट कह दू गुड़ नाइट गुड़ नाइट कामियी स्लीप वेल हाँ, फिर पालर से होकर हम लोग देखा, इससे पहले कि तुम उस पर नज़र रखो उसने तुम पर नज़र रखना शुरू कर दिया है वो जरूर किसी कोशिश में लगा है हुश्या रहना अब कुछ तो बताओ, अजय तुम्हारा मोड इतना उख्रावा क्यों लग रहा है? अब तुम्हें क्या बताओ, सुमन तुम तो दीवान दीना नाजी से मिली हो कितने भले इंसान है वो भले ही नहीं आजय वो तो साक्षात देवता हैं, देवता मैंने जो उनके आँखों में सच्चाई देखी है न और जो उनके भावनाओं में गहराई देखी है वो बहुत कम लोगों में देखने को मिलती है लेकिन मैंने उस घर में जो देखा है सुमन अगर तुम सुनोगी तो तुम्हार दिल भराएगा मैं तो बिल्कुल हिल गया था उनके साथ होता हवा वह फरेब देखकर तीनानाची के साथ वह परिब? कौन कर रहा है? उनके भाई? अरे ने-ने उनके भाई तो भॉत भले लोग हैं उस घर में तो सिर्फ एक फरेव है दीवान साब की वो नर्स कामिनी कामिनी क्या किया उसने अरे ये पूछो क्या नहीं किया उसने आई थी उस घर में एक नर्स बनकर और अब उसने सारे घर पर कबजा कर रखा है और पता नहीं दीवान साब उसका लिहाज करके या उसकी ड् सुमन यह सब मैं अपनी आखों के सामने होता हो देख रहा हूं उद्र आफिस में विनोद ने दिवान साब के कारोबार की लगाम अपने हाथों में की हुई है और इधर घर में कामिनी ने उस पेपस अपाहिच को अपने हाथों की कटपुतली बना रखा है ताकि दोनों मिलक अगर उनकी जायदात को पूरी तरह निकल जाए तो कोई जाकर उन्हें यह बात बता था क्यों नहीं कैसे बताए सुमन सब लोग उनकी इतनी हिज़त करते हैं कि किसी की हिम्मत ही नहीं पड़ती सुमन आज अगर उन्हें कोई समझा सकता है तो वो तुम हो मैं हाँ सुमन तुम नजाने तुन्हें उन पर क्या जादो कर दिया आज कल वो हर वक्त तुम्हारी ही बाते करते हैं मेरी होने वाली बहु ऐसी है मेरी होने वाली बहु वैसी है सुमन, मैं तुम्हारे हाथ चोड़ता हूँ, दीवान साथ के जिन्दगी भर की मैनत, उनकी कमाई को किसी साजिश का शिकार मत होने दो तुम, बचा लो ने सुमन, बचा लो लिकिन अजय, मैं सिधा जाकर उनसे इस अपुछ कैसे कह सकती हूँ रास्ता निकल आएगा सुमन, बस तुम हाँ कह दो सुमन, तुमने अपने मामा से इजाजट ले ली? हम यह सुनना चाहते हैं कि वो क्या कह रहे थे सुमन, हम तीसरी बार तुम से यह पूछ रहे हैं तुमने अपने मामा से बात की? हाँ बाबू जी, बात 또 की थी पर वो बड़ी अजीब अजीब बाते कर रहे थे कैसी बाते सुनकर क्या करेंगे बाबू जी चौटा मूँ और बड़ी बाते हम सुनना चाहते हैं क्यूं मुझे शरमिनदा कर रहे हैं ना जाने वो आपके खांदान के बारे में एक क्या अफवा सुनकर आ गए और शादी के लिए शर्ते रखने लगे मामा जी भले ही मुझे आपकी बहु बनने से रोख लें लेकिन मैं आपकी बेटी तो बन ही सकती हूँ ना तुम हमारी बहु ही बनोगी सुम्मन हमें पता तो चले के ऐसी कौन सी शर्त रखी है उन्होंने जो हम पूरी नहीं कर सकते और क्या अफवा सुनिये उन्होंने मारे खांदान के बारे में वो कह रहे थे के लोग आपको और कामेनी जी को लेकर बड़ी उल्टी सीधी बाते करते हैं वो कौन है क्या रिष्टा है आपको और कामेनी जी का वो इस घर में क्यूं है जब तक कामेनी जी इस घर में है मुझे इस घर की बहु बनने के जासत नहीं मिल सकती वा सुमन वा मेरे ताउजी ने तुम्हे धोड़ा प्यार क्या दिखा दिया तुम्हारे घरवाले अब इन पर अपनी शर्टें थोपने लगे यानि तुम्हारे कहने का मतलब यह है कि जब तक कामेनी इस घर में मौझूद है तुम इस घर में नहीं आ सकती क्यों यह मेरी शर्ट नहीं मामा जी का कहना है तो जाओ जाकर कह दो अपने मामाजी से, कि हमार खुद उनकी शर्ट से इंकार करता है। वै अपनी खुशी के लिए, अपने ताउजी की खुशी कुरबा नहीं कर सकता। कामेनी इसी घर में रहेगी, सुना तुमने, चाहे तुम इस घर की बहु बनकर आओ या ना आओ, कौनसी बड़ी आफ़त आजाएगी अगर हमारी शादी नहीं होगी। वैसे अगर तुम अपने मामाजी की मर्जी के खिलाव जा सकती हो तो … तुम जब अपने तौउजी के लिए इतना कर सकते हो, तो मेरा भी अपने मामाजी की प्रती कोई फर्ज है। कामेनी जपता किस घर में है, मामा जी जीते जी मुझे कभी इस घर की बहु नहीं बनने देंगे सुमन, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, जो तुम मुझे इस घर से निकालना चाहती हो आखिर, आखिर तुम्हारी मेरी दुश्मनी क्या है मैं माफी मांगती हूँ आपसे, दुश्मन ही नहीं, मेरी एक मजबूरी थी, जो मैं बाबुजी को बताने आई थी, और अब मैं चलती हूँ बहू नहीं तौजी, उसे जाने दीजिये पर भाकर को भी एक बार ऐसे ही जाने दिया था फिर बहुत पश्टाया था आज तद पश्टारा आसू और तू आमर, किस्मत में अपनों से जुदाई ही लिखवा कर लाया है जो तुझे प्यार करते हैं, उन से तुझे बिछड़ना क्यों पड़ता है सुमन, अपने मामा जी से कह दो, हमें उनकी सब शर्ते मन्जूर हैं इसका मतलबाब आइम सॉरी, कामनी, आइम सॉरी तुमने मुझसे बहुत मुश्किल रोल करवाया है, जैसे मुझसे कोई पाप करवाया हूँ नहीं सुमन, नहीं, यह पाप नहीं, यह तो पुन्य था जो पाप यहां चल रहा था, वो अब खत्म हो चुका है, ट्रस्ट मी तुम यह मुपे फकीरी लिए क्यों बैठे हो, अब तो करोड़ पतियों वाली बात लाओ भाया, कामनी नम का काटा था, निकल गया सुई से काटा निकालने चले थे, काटा तो निकल गया मगर आजे नाम की सुई अठके रह गए आजे कामनी से ज्यादा खतरना के रेखा, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, तस लाग उर्पे देने पड़ेंगे न, दे देंगे आरे तीन लाग तो वो ले भी चुका है, और क्या वट से लिए थे, सीना ठोक कर कोई कुछ नहीं कर पाया तब हमारी मजबूरी थी हाँ लेकिन तब मजबूरी तीन लाग की थी और अब यह मजबूरी 80 क्रोड की हो गई है, उसकी नियत पूरी जयदाद पर है उसने अपनी कलाकारी से दीनाना चौधरी को कटपुतली बना दिया है अब वो सारी जैदाद अपने नाम करवा लेगा उसके बाप का राइड़ अच्छा अस्थ लाख रुपया देकर साली किस उपाड़ी उठवा दोगा सारा खेली ख़त मों जाएगा एक लाख रुपय भी क्यों देने के? एक तरीका और भी है क्या? अजय को तेरना नहीं आता, क्यों ना एक दिन पीच पर पिकनिक का प्रोग्राम बनाया जाए? अरे पीच पर ही क्यों? बंगले का स्विम्मिंग पूल किस दिन काम आएगा? पर कैसे? अरश्यद, तुझे तेरना आता है? हाँ, ना आज से तुझे तेरना नहीं जानता, मतलब अब वीच करोड रुपए के लिए पानी में कुछ डुकिया तो खानी पड़ेगी न चोड़े बचाओ, अब अब, कोई बचा मुझे, कोई मुझे बचाओ, कोई मुझे बचाओ अबे, हाँ, तुझे तेरना नहीं आता क्या? कोई बचाओ, कोई है हाँ दे, हाँ दे, हाँ दे, हाँ तुझे बचाओ अबे जा न, जा बचाओ से यक्तर सालन नहीं कुदेगा लगीशर, कुदेगा अरे काम मर गए सब के सब, अरे ये ढूम खाएगा हरे हर्शन अपेचा बचाना, लगता है सालन नहीं कुदेगा लगिशन, कुदेगा, नहीं कुदेगा अरे हर्शन, हर्शन, मैं आता हूँ बचाओ, बचाओ बचाओ अमार अरे ये यार क्या कर रहा है ये यार रहे कर भी क्या करनेगा अमार मैं आयाँ ये तो कए हमारे 20 कुरोट बचाओ, बचाओ, बचाओ बचाओ बचाओ, बचाओ बचाओ, बचाओ, बचाओ जोले आओ, बचाओ हद तेरी लापरवाही की दिनानात? अरे, जरासा बेहोश क्या हुआ? तु राशन पानी बनाने के लिए दवाइएं लेकर यहाँ पहुंच गया हाँ, चल तक यहाँ उचा कर अब अच्छी तरह से हुश में आजा कह देता हूँ अरे, तेरी उम्र तुझे अपनी सहच से खिलवार करने की इजाज़त नहीं देती जब अमर को तेर्णा ही नहीं आता था तो उससे पानी में कूदने की क्या जूर थी? देखा उसका पच्पना? तुने उसकी इंसानियत देखी तेर्णा न जानते हुए भी हर्शत को बचाने के लिए वो पानी में कूद गया अरे मगर तू क्यों बानी में कूदा तुझे कुछ हो जाता तो? अमर को कुछ हो जाता तो? अमर तो ठीक है ना? कहा है वो? कहा है? तौजी मुझे माफ कर दीजिए तौजी मेरी वजह से आपको बसकर तेरी वजह से बेटा लगता है आज मुझे परभाकर की माफी मिल गई आ इदर आ अरे आहो ना अरे अरे इदर ने इदर आ इदर आ डॉक्टर पिछट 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 हटो ना पीछे तौजी बहू ये गलत बात है इस छट के नीचे तेरी आँखों से आँसु नहीं बहेंगे बापू जी आप बेहोश क्या हुए हमारी जिंदगी को सूर्य अग्रहन लग गया अचानक एक अंधहीरा सा छा गया बहू अब ये सूरज बूड़ा हो गया है डूबने की तैयारी में है ऐसी बाते मत कीजिये बाबू जी तो ली पूरी जिंदगी हो गये सारे फर्स पूरे अब तो जिस दिन मूड आया खुदा हाफिस गुड़ बाई लेकिन नहीं अभी एक आखरी फर्स पूरा करना है राम सिंग जी साथ अपने वकील साब को बुलवा भेजो उनसे कहो के हमें अपना वसीयत नामा तैयार करना है जी बहुत अच्छा और सुनो जी ये डॉक्टर को ले जाओ आये डॉक्तर साथ दिननाथ तू बाज नहीं आएगा हम चलिए दिवान दिननाथ चोदरी की पूरी जाइदात करीब 80 करोड रुपे की है इनकी वसीयत के मुताबिक पूरी जायदात के 5 बराबर हिस्से किये जाएंगे उनमें से 4 हिस्सों के हगदार होंगे इनके चोटे भाई आनन चोदरी, रमेश चोदरी, सुभाश चोदरी और सोला करोड ये हराम ही ले जाएगा और हमें चार-चार करोड का टुट लास। अड़े भईया, अमर अभी बच्चा है, इसके कंदों बे इतनी बड़े जिम्मेदारी अभी से ना डाली जाए तो पांच बराबर हिस्सों में बाटी जाएगी, पर्क इतना है के परभाकर का हिस्सा उनके बेटे अमर को मिलेगा पगिल साब, जी दिवान साब, करवाई शुरू कीजिए, जी यहां किस जाएदाद के बाच इससे करके अपना दिल बहला रहे हो, दिनानाथ जी, विनोद क्योंकि तुम्हारी जाएदाद पर तो सिर्फ हमारा हक है तिवान दिनानाथ चौधरी जाएदाद पर तुम्हारा हक क्या बख रही हो तो क्या तुम्हारी सेवा हमने फोकट में की थी। सेवा की है तो मेवा भी मिलना चाहिए। सो मिल गया। इतने सालों से तुम्हारे कारोबार को सम्हाल कर रखा। क्या सोच का। यही ना कि तुम्हारी मौत के बाद इन सब के वारिस हम होंगे। लेकिन तुमने, तुमने मेरी महनत के फल का फ्रूट चार्ट बनाकर इन रिष्तिदारों में बाठ से थी। मुझे तो तुम पर भरोसा भी नहीं है। पहले तो कामनी को घट से निकाल दिया। कल, कल मुझे भी हकाल देंगे। ए, तरे भापका राज है, तरी वफादारी और महनत की खीमत, अच्छी करोड है क्या। दिमाब भेर गयां दोनों का। अपनी फीस का हिसाब किताब चोल कर भिजवा देना, चुकता हो जाएगा। यह रहा मेरे और कामनी के फीस का हिसाब किताब। लीजे वकिल साब, आप पढ़िया, क्योंकि यह कानूनी चिथी है। तीना नाच जी, इस लीगल नोटिस के मुताबि तो आपकी पूरी जायदात ही नहीं, बलकि यह बंगला, आपकी सारी प्रॉपर्टीज, बैंक, बैलेंस, एक एक चीज़ पर विनोध और कामनी का हक हो गया है। विनोध, नमक हराम, कागडात की हेरा फेरी करके, वफादारी की काली पट्टी मेरी आँखों पर चठाकर, यहां वहां मुझसे दफतखत करवाकर, तु मेरा एक एक पैसा हड़प कर गया। भराम जादे तू, तमीज से और नीची आवाज में बात कर, तुम लोग अपने भाईया के बंगले में नहीं, बलकि मेरे बंगले में बैठे हो, और कनीमत समझो कि तुम लोगों को धटके मार कर नहीं निकलवा दिया, लेकि गल्टा, गल्टा के बंगला खाली हो जाना च कमच गए सब लोग, चलो कामनी अरे, तुम लोग सब दुखी क्यूं हो गए, रुपया ही गया है ना, किसी की जान तो नहीं गई, जब मैंने कारोबार शुरू किया था, तो मेरे पास क्या था, कुछ नहीं, और अब जब कुछ नहीं है, तो फिर मातम कहे कहां, लेकिन तौजी, अब आप करेंगे क्या, कहां जाएंगे, कहां रहेंगे, अब तो ये बंगला भी, अरे, तू क्यों फिकर करता है, जब दीनानाद के पास चार-चार भाई हैं, तू है, अरे, जब सारा खानदान मेरे साथ है, तो मैं तो 80 करोड से क नहीं जादा अमीर हूँ, जरा बेशर्वी की हद तो देखो, हमारा करोड उर्पे का नुकसान करवा दिया, और ये कहता है कि इसको कोई फिकर ही नहीं, वा, भाई भाई, वा, अरे, काहे के भाई, ये तो उस नमक हराम, और उस चमक चल्लो के सगे निकले, बहु, इन आल ये दीनानाथ का बोज पढ़ गया ना हम पे, जिन्दगी भर ये दिवान दीनानाथ बना ऐश करता रहा, और जब ये विखारी हो गया, तो भाई-भाई करने लगा, आय थे इसका क्रियकरम करने, लेकिन इसने तो हमारा ही क्रियकरम कर दिया, असी क्रोड की कामीनी के साथ घोरग धंदा जो चल रहा था, सारा ध्यान तो उसके ठुमकों पर लगा रहता था, अरे बुढ़ापे में जवान होने की कीमत असी करोड, बस, बस करो तुम लोग, बहुत हो गया, अब एक लफज और निकाला तो जबान खिच लोगा तुमारी, ए भाण न अमार, प्याचा पर हाथ नहीं उठाते, कौन किसका चचा बुड़े, ये तेरा चश्मे बद्धूर बतीजा, अमर नहीं है, ये तो कोई सडक छाप नाटक बास अजे है, इसे दस लाख में तेरे भतीजे के एक्टिंग करवाने के लिए लाए थे, सारा, शुड़ी फ्लाप हो गया, दस लाख? समन्द, अरे, क्या-क्या नहीं किया इस पुड़े के लिए, अब 10 रुपे का कटोरा भी करीद के दे दो इसे, अरे, रहने दो, रहने दो, वारना कटोरा लेके हमसे भीट मंगना शुरू करतेगा, बढ़ने दो इसे यहाँ, चलो, वापर चलो, अरे, मरेगा तो अब इसे कंधा अरे, यह तो पहले ही मर चुका है, चलो, चलो, अरे, चलो, मुझे देख रो, चलो याईनी तू, तेरा प्यार उस दस लाख रुपए के लिए था, इस अपाहिज बूरे के साथ इतना बड़ा फ्रेम, असी करोड जाने का मुझे कोई गम नहीं, इन्हे हाथों से कमाए थे, इन्हे हाथों से गवा दिये, मगर तू, तू ने अधीन अनाद को कंगाल कर दिया, अमर की यादों की चिता मेरे सीने में चला कर, पेरी जिन्दगी को बेमेनी कर दिया, ठूख दिया मेरे ज़स्पा सुमन, तुम यहाँ से चले जाओ आजए, तुम हरी असलिएत मेरी आँखे बरदाश नहीं कर सकती, मुझे माफ कर दो सुमन, वै तो, माफी, माफी गलती की दि जाती है पाप की नहीं, मुझे तुमसे नफरत हो गई है आजए, तुमने में मेरा, मेरे प्यार का इस्तमाल अपने एक पाप के लिए किया और बाबुची की प्यार को व्यापार बना दिया तुमने, हाँ कुछ पैसों के लिए, तुम वो धौम वो दिखावा वो आक्टिंग करते रहे और मुझे कहते थे कि.. ऐसऊ पाप किया है. लेकिन ऐसा मैने क्यों किया..किसलिए lending, किसलिए.. अपनी किसी लिए ओपन्य शॉक पूरा करने के लिए नहीं किया यह सब. इसब मैंने अपने उसस जफने के लिए किया अपने उस चोटे से घर के लिए जहां हम तोनों मिलकर.. उस छोटे से मकान के लिए तुमने बाबुजी की पूरी दुनिया उजार दी। पंधरा साल तक जन यादों को वहार पल जीते रहे। उन यादों का खून कर दिया तुमने। उमर से जादा आसू दे दिये उन्हें। अजे, तुम चोरी करते। दाका डालते तो भी शायद मैं तुम्हें माफ कर देती। पर तुमने बाबुजी के साथ, जिनकी हर सांस का मकसद तुम बन गए थे। सुमन मैं। इसकी कोई सफाई नहीं हो सकती। ये हर हाल में एक गुना है। और जब तुम बाबुजी के प्यार के साथ ये सुलूक कर सकते हो, तो जाने मेरे प्यार के साथ क्या हश्र करोगे। वैसे भी, जिस अजयए को मैं प्यार करती थी, वो तो शायद तुम्हारे अंदर मर चुका है। और तुम्हें मैं नहीं पहचानती। तुम यहांसे चले जाओ। उठाओ उठाओ, उठाओ इस अरे प्लेटफर्म शीडी उपर से। यहां सब चलने फिलने वाले लोग रहते, कोई आपाइज नहीं है। रे जाओ, उधर रे जाओ। अरे राम सिंग, ताओ जी कहा है। अब वो यहां कहां। यह विनोस सहप का बंगला है। अरे लेकिन वो गए कहां। अरे आप वो कहां जाएंगे। सरकार ने बे सहरा बुड़ों के लिए वो एक आश्रम जैसा कुछ बनाया है। वो क्या कहते उसे। रद्धाश्रम? हाँ, वही। उन्होंने आश्रम फोन किया, उनकी गारी बुलाई और चले गए। लेकिन राम सिंग तुमने उने अकले जाने क्यों दिया। तुम्हे भी उनके साथ जाना चाहिए था। क्यों? क्यों जाना चाहिए था। मेरी तंखा देने की हैस्यत उनकी नहीं रही थी। जब तक वो मुझे तंखा देते थे, मैं उनकी सेवा करता था। अब विनो साहब तंखा देते हैं तो उनकी सेवा। राम सिंग, तुम भी? तुम भी वैसे निकले। तुम भी तो वही हो अजे बाबू। अरे ये सब माया का खेल है, माया का। अब ये डेड़ हजार की क्या जरूरत है। सोच रहा था नियाच चेश्मा बनवागे। कुछ किताबे खरीद लेता। या वह काटना बहुत मुश्किल हो रहा है चोटे, बहुत मुश्किल हो रहा है। अब इस उम्र में पढ़कर क्या करोगे। आपके जीने के शौक पूरे करते करते मुझे बढ़ापा आगया। आपकी जरूरतों का ताता ही खत्म नहीं होता। वह चोटे वह तुछे में नहीं थक गया। वजपन से लेकर जवानी तक ही तुवानी जरूरतों पूरी करते करते मैं तो नहीं तका। जा इतना तो कर। बड़े भाई की जाकर मौत की दुआएं माग। जा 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 जा। भाई साहब। फिल हाल तो हजार रुपए हैं। पैंशन आने पर पांसो और दे दूँगा। लेजिये जां। आपको एनक बनवानी हैं। किताबें खरीदनी हैं। रख लीजिये न। पढ़ने का शौक आपको भी है। पढ़ने का शौक मुझे भी है। फूप गुजरे की जब मिल बैच कर पढ़ेंगे दीवाने दो। वाह। यह भी क्या जगे हैं। जह अपने बेगाने हो जाते हैं। और बेगाने अपने। तो जीप ताव जीप। ताव जीप। आपका शो अभी तक खत्म नहीं हुआ। वह असी करोड रुपया लेने के लिए जो नाटक किया था। वह तो गए। पर्दा गिर चुका है। अब तो दीनानाथ के पास आपके शो के टिकेट खरीदने के पैसे भी नहीं है। उन्हें अपनी एक्टिंग दिखा और पैसा बटोर। बटोर। ताव जीप। यकीन जाने ताव जीप। आज अज मेरे अंदर क्यों शैतान का शोखत मुचुका है। मर गया वो हैवान। अब तो जिन्दगी भर जिन्दगी भर मुझे अमर का रोलने भाना है। आपके अमर का। और तो जी इस अमर के होते हुए। आप यहां क्यासे रह सकते हैं। चलिए, चलिए मेरे साथ। नहीं। उस दुनिया में भी रहकर देख चुका हूं। उस दुनिया का धोका, परेव, लालच, यहां की दुनिया से बहुत जादा दर्दनाक है। और फिर जब मेरे अपने मुझे दफन कर चुके हैं। तो तू पराया होकर इस कबर को खोथ कर। क्यूं एक जिन्दा लाश का बोज अपने कंडे पर लेने आया। जा, चला जा, यहां से आजाए। तौ जी, आप, हाँ मुझे आजा नहीं बुला सकते। समझे आप। तौ जी मुझे डाटिये, मुझे मारिये। लेकिन अपना अमर समझ कर। जब से मैंने होश सभाला हैं, अपने आपको अनात पाया। लेकिन तौ जी, आप से मिलने के बाद, मुझे एक नई दुनिया मिल गई है। मुझे अचे बुलाकर, मुझे तुभारा नात पत कीजिये आप। मुझे मेरी ये दुनिया मत चीनिये। नहीं तौ जी, आपने अपनी जायदाद गवाई अपरतास्ट कर लिया। लेकिन मैं अपनी ये जायदाद नहीं कवाऊंगा। कर दो तुनिया ओरतास्ट? कर दो करने ये व 쓰고 लेकिन कानी वेकिन झाल, कर जुआ रिकिन दूर्बาीende कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो क culture अमर यह तू मुझे कहा ले आया किसका घर है ये आपका ही घर है बाबुजी सुमंत तू भी तू भी मदाक कर रही है ये घर मेरा कैसे हो सकता है ताउ जी आपसे झूट बोलकर जो तीन लाख रुपए मैंने आपसे लिये थे उससे मैंने ये घर खरीदा था तो ये घर आप ही का हुआ ना, लीजे तौजी, इस घर के कागजाद, इन कागजाद को लेकर मैं क्या करूंगा, ये इधर क्या है, तौजी, बाबुजी, ये आप का ही घर है, आप यहीं रहेंगे, नहीं, मैं यहां नहीं रह सकता, ये बहुत छोटा है, मेरा दम घुट जा तौजी, समझने की कोशिश कीजिए, अब आप वो दीवान दीनाना चौधरी नहीं रहे, इस खरीब भतीजे के तौजी ये बस, और तौजी, फिलाल इससे बड़ी जगह ले पाना, मेरे बस की बात नहीं है, लेकिन ये मुझे पतन नहीं है, तौजी, प्लीज, आज हमार पसंद नापसंद वाली नहीं रही, और वैसे भी, आपकी जायदाद में बस ये घर है, जिस पर आपका कोई नमक हराम, कबजा नहीं कर सकता, दीनाना जी यहां नहीं रह सकते, नहीं रह सकते, कौन कहता है नहीं रह सकते, कौन रोकेगा इन्हें, तुम, इस घर के कागजा किसी के पास गिरवे नहीं है विनोद साहब और यहां किसी नमक हराम को आने की इजाज़त भी नहीं है चले जाओ यहां से अमर विनोद ठीक है रहा है मैं यहां कैसे रह सकता हूं आप यहां कैसे नहीं रह सकते तौजी अगर मैं यहां रहूंगा तो फिर उस बंगले में कौन रहेगा बंगले में? आपको हो क्या गया है तौजी वो बंगला तो अब इस नमक हराम विनोद का हो चुका है विनोद नमक हराम नहीं है, नमक हरामी का रोल कर रहा था क्या मतलब है आपका ताउजी? यही भतीजे, के तेरा ताउद उससे भी बहुत बड़ा एक्टर है जिस तरह तो उस चंडाल चौकड़ी, यहनी मेरे चारों भाईयों के साथ मिलकर मुझे नाटिक दिखा रहा था उसी तरह मैं विनोद, राम सिंग और कामनी के साथ मिलकर अपने भाईयों को नाटिक दिखा रहा था लेकिन अमर मैंने तेरे साथ कोई नाटक नहीं किया तुझे शुरू से ही अपना खोया हुआ भतीजा समझता रहा और यूहीं समझते रहिए गाताओ जी अब हमारा रिष्टा कोई नाटक नहीं एक हकीकत है राम सिंग जी साथ अब बाकी रिष्टों की हकीकत से भी परदा उठा दिया जाए हमारे भाईयों को खुशकबरी भेज़ दो कि सब कुछ वापस मिल गया है सब कुछ आ गएं फिर मदु मखिया अपना च्टा बनाने वाह वाह हौटों पे मिचली और मुं में डंक भाईया अरे इस रिष्टे को तो तुम चारों भाईयों और तुमारी बीवियों ने मिलकर कसाईयों की तरहें काड़ दिया और अब फिर अपने लालची कंधों पर मेरा जनाज़ा उठाने आ गए भाईया आप हमें गलत समझ रहे हैं गलत तो तुम लोग समझ रहे थे बेवकूफों जो ये समझते रहे कि दीनानाथ की जाइदा दौलत पैसा सिर्फ असी करोड है दीवान दीनानाथ चौदरी की हैसियत आठ सो करोड है सोजते थे कि ये अपाहज बूड़ा मर जाएगा तो सगे भाई होने के नातिर राम नाम सत है कि चार नारे मार कर चारों भाई मेरी जाइदा थड़प कर लोगे लेकिन मैं इतनी आसानी से मरने वाला कहां था ये वीलचेर, डॉक्टर, पिनोद, कामनी, राम सिंग ये तो एक धोका था सिर्फ ये जानने के लिए कि तुम लोगों की नियत क्या है, असलियत क्या है दिवालिया होने का दिखावा इसलिये था के पता चले के कंगाल दीनानाथ के अपने सगे कौन है और अपने सगे निकले ये पराए लोग जिनोंने दीनानाथ के दर्द पर खून के आसू बहाए और मेरे अपने खून वालों ने आखों से आंसों की बजाए मुंसे राल टबकाई अरे पैसा किसको प्यारा नहीं यहाँ पैसु की जरूरत हरे को है अमर भी पैसु के लिए तुम लोगों के साथ मिल गया लेकिन फर्क इतना था कि यह गरीब जरूरत मन था और तुम लोग लालची भूके किद्दों से भी जादा लालची भाईया हमें माफ कर दो भाईया जाओ माफ किया रुक जाओ मैंने कहा था जाओ माफ किया ठाट आउट गड़ अगर ये लोग पांच मिनट के अंदर इस भंगले से बाहर न जाएं तो इन्हें धक्के मार कर निकाल दो और इनकी गाड़ियों को आग लगा दो गड़ाउट यूग ये मेरा नया वसियत नामा है जाइदार तो अब भी बराबर के पांच सुमे तक्सीम हुई है पर कितना है के नाम बदल गए है चार तो मेरे सामने कड़े है और पांचवा मेरे पीछे कड़ा है राम सिंग मालिक आप पहले ही मुझे इतरह दे चुके हैं और अब ये अरे राम सिंग तेरा हिस्सा क्या मैं लेकर अपने साथ ऊपर जाऊंगा पहू इसको रखने की हगदार भी तुम्ही हो जी तैंकि जाओ जी पिनोट कामनी राम सिंग जी मली हिनकी साथ के बाद बादोर जी इतरह जी तैंकि अजी हैं तेरह जी वेदा pounds कर दो कर दो कर दो कर दो प्थियू कर दो कर दो कर दो झाल झाल